नमस्कार, आदाब, प्रणाम, स्वागत है आप सभी का Bihar अड्डा में। कैसे हैं आप सभी? मुझे पता है आप सभी बिल्कुल तैयार होंगे और मैराथन के लिए सभी लोग बहुत एक्साइटेड भी होंगे, बिल्कुल होंगे, एक्साइटेड होना बनता भी है। और हम मैराथन शुरू करेंगे बिना किसी लाग लपेट के। आज हम करने वाले हैं कम से कम साठ प्रश्न, और वो साठ प्रश्न आपके थोड़े अलग तरह के रहेंगे। मैंने कोशिश की है कि पूरी पूरी कोशिश ये रहेगी कि आप लोगों को आज जो प्रश्न मिले वो आपकी परीक्षा में टकराएं ज़रूर, है ना। तो आज, कल और परसों ये तीन दिन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं, है ना। तो हम लोग ज़रा बात कर लेते हैं एक एक करके सारे प्रश्नों के बारे में। और हाँ, मैं पहले ही बता रही हूँ, कोई भी एक भी छात्र आज इसके अलावा किसी बारे में पूरी मैराथन में बात नहीं करेगा जब तक कि मैराथन समाप्त नहीं हो जाती। जो भी आपके प्रश्न हैं, जो आपके यहाँ वाले प्रश्नों से अलग हैं, उनको हम बिल्कुल एंड में पूछेंगे। इससे पहले कोई भी प्रश्न नहीं पूछेगा, ठीक है। मैं पहले ही बोल रही हूँ, मैं आपके सामने भूखे पेट खड़ी हूँ सिर्फ इसलिए ताकि आप लोगों की परीक्षा अच्छी जाए, तो आप लोगों को भी मेरा बराबर साथ निभाना है आज, है ना। आज भी, कल भी, परसों भी, ये तीन दिन आप लोगों को बिल्कुल मेरा साथ निभाना है। और तीन दिन तक हम लोग खूब मेहनत करने वाले हैं, ढेर सारे अच्छे अच्छे प्रश्न करने वाले हैं। जैसे हम लोगों ने एस्टेट में किया है, उससे बहुत कई गुना ज़्यादा बेहतर हम लोगों को बीपीएससी में करना है। तो बिल्कुल आप सभी सा, मेरे साथ तैयार हो जाइए एकदम और बैठ जाइए हमारी गाड़ी में, जिस गाड़ी में आज ढेर सारे प्रश्नों का रोलर कोस्टर चलने वाला है, ठीक है। रितेश, संतोष, नीरज, नीतीश, रोशनी, आदर्श, बाकी सभी साथी भी जो हमारे हमसे जुड़ चुके हैं अभी तक, उन सभी लोगों को नमस्कार। और अब शाम की नमस्कार हो गई है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लेते हुए हम प्रश्नों की शुरुआत करेंगे, क्योंकि आज हमें ढेर प्रश्न करने हैं दो घंटे के भीतर। तो हम लोग बिल्कुल भी देरी ना करते हुए प्रश्नों की शुरुआत कर लेते हैं सीधा, ठीक है। तो चलिए, और हाँ, सेशन को शेयर कर दीजिए, एक एक बच्चे तक ये सेशन पहुंचना चाहिए। जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बच्चा बचना नहीं चाहिए तैयारी वाला जिसके पास ये मैराथन ना पहुंचे, क्योंकि ये मैराथन आप लोगों के लिए रामबाण होने वाली है। तीन दिन की मैराथन जो मैं ले रही हूँ ना, ये समझिए कि मैराथन आपको जिस दिन एग्जाम दे रहे होंगे उस दिन याद आएंगी। एक एक प्रश्न को बहुत चुन चुन कर मैंने आप लोगों के लिए बनाया, ठीक है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं मैराथन को, बिल्कुल देरी ना करते हुए। पहला प्रश्न आप सबके सामने है और पहले प्रश्न का उत्तर सभी साथी देंगे। क्या होगा? किस गीत को बरसाती गीत कहा जाता है? किस गीत को बरसाती गीत कहा जाता है? चैती, कजरी, गरबा, भटियाली या इनमें से कोई नहीं। फटाफट से सभी लोग उत्तर देंगे। और एक चीज और मैं सभी बच्चों को कह रही हूं, भले ही गलत उत्तर, उत्तर दीजिएगा, लेकिन उत्तर देने की कोशिश सभी साथी करेंगे। एक भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जो प्रश्न का उत्तर देने की कोशिश ना करे। तो बताइए जल्दी से क्या होगा, किस गीत को बरसाती गीत कहा जाता है? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। किस गीत को बरसाती गीत कहा जाता है? बी नमस्ते सभी को, नमस्ते। मैं एडवांस में नमस्ते ले रही हूँ आप सभी की। आज हम केवल प्रश्न पर ध्यान देंगे, बाकी किसी चीज़ पर नहीं, है ना। तो सभी लोग नाराज मत होना, सभी की नमस्ते इकट्ठी ही ले रही हूँ एक बार में। क्या हो जाएगा सही उत्तर? किस गीत को बरसाती गीत कहते हैं? कजरी को कहते हैं, बिल्कुल सही बात। क्या हो जाएगा सही उत्तर? कजरी हो जाएगा, ठीक है। बरसाती गीत कहा जाता है कजरी को। ये बरसात में, वर्षा ऋतु में गाया जाता है। कब गाया जाता है ये? वर्षा ऋतु में गाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मौसमी गीत है, कैसा गीत है ये? मौसमी गीत है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। कजरी किस प्रकार का गीत है? कजरी किस प्रकार का गीत है? विरह गीत है, श्रृंगार गीत है। देखिए श्रृंगार गलत लिखा है, मेरी गलती नहीं है भैया, ये गूगल बाबा ऐसे ही लिखते हैं, श्रृंगार ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। ये कहीं है ही नहीं टाइपिंग में। श्रृंगार गीत है, लोकगीत है, अर्धशास्त्रीय गीत है, या इनमें से कोई नहीं। इसी को आप लोग सेमी क्लासिकल बोलते हो अंग्रेजी में, सेमी क्लासिकल, ठीक है। देखकर कंफ्यूज मत हो जाना क्या मतलब है इसका। सेमी क्लासिकल सॉन्ग है, कैसा है ये बताइए जल्दी से, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। प्रणाम प्रणाम प्रणाम, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? कजरी किस प्रकार का गीत है? विरह, श्रृंगार, लोकगीत, अर्धशास्त्रीय गीत या इनमें से कोई नहीं? क्या होगा उत्तर? जल्दी से बताइए सभी लोग, किस प्रकार का गीत है Kajri? C B, very good, बहुत बढ़िया। चलिए उत्तर देख लेते हैं। कजरी जो है विरह का गीत है। कैसा गीत है? विरह का गीत है। लोकगीत तो ये है ही, ठीक है, लोकगीत तो ये है ही, ये लोकगीत भी है, लेकिन विरह गीत हम यहाँ ज्यादा लेंगे क्योंकि ज्यादा पास वाला जो है वो विरह गीत उत्तर में है, ठीक है। तो हम इसको, इसका उत्तर ए मानेंगे। उत्तर सी भी माना जा सकता है, लेकिन सी मैं इसलिए नहीं मान रही हूँ क्योंकि इससे पहले आप लोगों को ए उत्तर में दे रखा है, ठीक है, तो हम इसका उत्तर ए मानेंगे। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न संख्या तीन, कजरी गीत गाया जाता है अवधी में, बुंदेलखंडी में। बुंदेलखंडी को ही बुंदेली भी कहते हैं, ठीक है, बुंदेली भी कहते हैं, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। अवधी में, बुंदेली में, ब्रज में, भोजपुरी में, या फिर ये सभी। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए, जल्दी से बताएंगे सभी लोग क्या होगा उत्तर। कजरी गीत अवधी में, बुंदेलखंडी में, ब्रज में, भोजपुरी में, ये सभी। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। सभी लोग उत्तर देंगे, क्या होगा उत्तर? C B A, very good. जल्दी से बताइए क्या होगा। कजरी गीत अवधी में गाया जाएगा, बुंदेलखंडी में गाया जाएगा, ब्रज में गाया जाएगा, या फिर भोजपुरी में, किस भाषा में गाया जाएगा? फटाफट से उत्तर दीजिए क्या होगा, क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर होगा ई, ये सभी। ध्यान रखिए, कजरी जो गाई जाती है वो अवधी भाषा में भी गाई जाती है, बुंदेली में भी गाई जाती है, ब्रज में भी गाई जाती है और भोजपुरी में भी गाई जाती है। इन चारों भाषाओं में गाई जाती है आपकी कजरी, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका ई, ये सभी। इन सभी भाषाओं में कजरी गाई जाती है, अलग अलग जगह पर अलग अलग। पूर्वी उत्तर प्रदेश में और Bihar में कजरी ज़्यादा गाई जाती है। तो ये सारी भाषाएं आपको या तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में मिलेंगी या तो आपके Bihar में मिलेंगी, ठीक है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? ई इसका सही उत्तर होगा, ये सभी।
अगले प्रश्न का उत्तर देंगे सभी। गोफा कहाँ का प्रसिद्ध लोकगीत है? गोफा गुजरात, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा। विरह का मतलब होता है बिछड़न, बिछुड़ना, है ना? विरह का मतलब बिछुड़ना। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। फटाफट से सभी लोग उत्तर दीजिए। गोफा कहाँ का प्रसिद्ध लोकगीत है? क्या हो जाएगा सही उत्तर? गोफा कहाँ का प्रसिद्ध लोकगीत है? जल्दी से बताइए सभी लोग, कहाँ का प्रसिद्ध लोकगीत है गोफा? जल्दी से बताएंगे क्या होगा उत्तर। C D, very good, D B, जल्दी से बताइए कहाँ का हो जाएगा। D Andhra Pradesh, B A, अलग अलग उत्तर आ रहे हैं। क्या हो जाएगा सही उत्तर? महाराष्ट्र का। कहाँ का? महाराष्ट्र का। देखिए महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में गरबा को, गरबा जो होता है ना नवरात्रि में, गरबा को गोफा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गोफा। महाराष्ट्र में गरबा को गोफा कहते हैं, ठीक है। गरबा कोई अलग से नहीं है, इस पर नृत्य भी किया जाता है, इसको गाया भी जाता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? सी, महाराष्ट्र। अगले प्रश्न पर आते हैं, प्रश्न संख्या पांच। उत्तर प्रदेश में गरबा को किस नाम से जाना जाता है? उत्तर प्रदेश में गरबा, गरबा जो गुजरात में गरबा कहा जाता है जिसे, उसे उत्तर प्रदेश में क्या कहा जाता है? कजरी, चैती, गरबा, रास, इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में गरबा को किस नाम से जाना जाता है? क्या होगा? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश में गरबा को किस नाम से जाना जाता है? क्या होगा उत्तर? जल्दी से बताइए। गुजरात का जो गरबा है वो यहाँ क्या किस नाम से जाना जाता है? हाँ, गरबा गुजरात में होता है, लेकिन अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से हम इसे जानते हैं, है ना। तो बताइए क्या होगा सही उत्तर? इसका सही उत्तर हो जाएगा रास। जैसे कि आपने सुना होगा ब्रज में, गोकुल में रास, रास मतलब किया जाता है, वैसे ही गरबा होता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डी। अगले प्रश्न का उत्तर, गरबा किस ऋतु में गाया जाता है? गरबा किस ऋतु में गाया जाता है? ग्रीष्म ऋतु, शरद ऋतु, वर्षा ऋतु, बसंत ऋतु या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर? प्रणाम आप सभी को, नमस्कार। जो साथी हमारे धीरे धीरे करके हमसे जुड़ रहे हैं उन सभी को नमस्कार। एक बार सेशन को सभी बच्चे शेयर कर दीजिए ताकि हर बच्चे तक ये सेशन पहुंच जाए। मैं चाहती हूँ कि आज, कल, परसों तीन दिन की मैराथन हर बच्चे को मिलनी चाहिए, इसका लाभ हर बच्चे को मिलना चाहिए, है ना। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। गरबा किस ऋतु में गाया जाता है? ग्रीष्म, शरद, वर्षा, बसंत, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर?
शरद ऋतु, वेरी गुड। किस ऋतु में? शरद ऋतु में गरबा किया जाता है। हमें पता है कि अब नवरात्रि आने वाले हैं, शरद ऋतु शुरू हो जाएगी और शरद ऋतु में ही आपका गरबा किया जाता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? बी, शरद ऋतु। ठीक है, अगला प्रश्न, भटियाली गीत कहाँ पर अधिक प्रचलित है? भटियाली गीत कहाँ पर अधिक प्रचलित है? गुजरात में, महाराष्ट्र में, बंगाल में, छत्तीसगढ़ में, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से बताइए क्या होगा, जल्दी से सभी लोग उत्तर दीजिए। भटियाली गीत कहाँ पर अधिक प्रचलित है? गुजरात, महाराष्ट्र, बंगाल, छत्तीसगढ़। जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से उत्तर देंगे सभी लोग। D Bengal, C very good, A. Bhatiyali कहाँ पर प्रचलन में है? बिल्कुल सही बात, कहाँ पर है? बंगाल में। कौन गाते हैं इसे? भटियाल लोग गाते हैं। भटियाल लोग कौन होते हैं? जो मल्लाह होते हैं। ये मल्लाह गीत है। कैसा गीत है ये? मल्लाहों का गीत है, है ना, मल्लाहों का गीत है ये। ठीक है, इन्हीं को भटियाल भी बोला जाता है, इन्हीं को मल्लाह भी कहा जाता है। ठीक है, इसका सही उत्तर हो जाएगा बंगाल। अगला प्रश्न, भटियाली गीत किस प्रकार की गान विधा है? भटियाली गीत किस प्रकार की गान विधा है? पुरुष प्रधान, महिला प्रधान, दोनों, दोनों में से कोई नहीं। क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से बताइए, फटाफट से सभी लोग उत्तर देंगे, क्या होगा? भटियाली गीत किस प्रकार की गान विधा है? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए क्या होगा। भटियाली गीत जो है वो पुरुष प्रधान विधा है, ध्यान रखना। ये थोड़ा भारी आवाज में गाया जाता है। भटियाली गीत जो है वो पुरुष, क्योंकि मल्लाह लोग गाते हैं, मल्लाह तो पुरुष ही होते हैं ज्यादातर, तो मल्लाह गीत है और साथ ही साथ ये भारी आवाज में गाया जाता है, जवारीदार आवाज में गाया जाता है, इसीलिए ये पुरुष प्रधान गीत है। इसे पुरुषों में ज्यादा प्रचलन में कहा गया है। ठीक है, पुरुषों का गीत कहा जाता है इसे। ठीक है, इसका सही उत्तर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा सही उत्तर? ए। अगला प्रश्न, नाटी कहाँ की लोकगीत शैली है? नाटी बताइए जल्दी से, क्या नाटी कहाँ की लोकगीत शैली है? गुजरात, महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश या इनमें से कोई नहीं? बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से बताइए जल्दी से। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। नाटी कहाँ की लोकगीत शैली है? जल्दी से बताइए। हाँ सरगम ताल वर्ल्ड जी, मैं आपकी बात समझ रही हूँ, लेकिन प्रचलित किस वजह से है ये बात है। गाने को तो बहुत, ध्रुपद क्या लड़कियां नहीं गाती हैं? बिल्कुल गाती हैं, लेकिन ध्रुपद को फिर भी क्या कहा जाता है? मर्दाना गीत कहा जाता है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? ऐसा नहीं है कि ध्रुपद महिलाएं नहीं गाती, बिल्कुल गाती हैं, लेकिन उसको उस नाम से प्रसिद्धि मिल गई है, है ना, क्योंकि उसके लिए भारी आवाज़ की ज़रूरत होती है, ऊंचे स्वरों की ज़रूरत होती है। महिलाओं का जो स्केल होता है वो नीचा होता है, है ना। बताइए जल्दी से क्या होगा। नाटी, नाटी कहाँ का लोकगीत है? नृत्य में भी काम आता है और गाने में भी। बताइए जल्दी से क्या होगा। नाटी गाई जाती है हिमाचल प्रदेश में, बिल्कुल सही, सभी का उत्तर ठीक। कहाँ गाई जाती है ये? हिमाचल प्रदेश में गाई जाती है आपकी नाटी, ठीक है। कहाँ गाई जाएगी? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, नाटी के साथ संगत वाद्य में कौन सी ताल बजाई जाती है? नाटी के साथ जब ताल बजाई जाती है, जिस भी वाद्य का प्रयोग हो ताल के लिए, ताल वाद्य का प्रयोग, तो उसमें कौन सी ताल बजाई जाती है? बारह मात्रा की ताल, आठ मात्रा की ताल, सोलह मात्रा की ताल, इनमें से कोई नहीं है, ये सभी। बताइए जल्दी से उत्तर क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। क्या हो जाएगा उत्तर? जल्दी से सभी लोग उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए। नाटी के संगत में, संगत में जो वाद्य होगा नाटी के साथ, उस पर कौन सी ताल बजाई जाएगी? जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग। देखिए इसमें तीनों ताल बजाई जाती हैं आपकी, ठीक है, इसमें तीनों ताल बजाई जाएंगी। बारह मात्रा की ताल भी होगी, आठ मात्रा की ताल भी होगी, सोलह मात्रा की ताल भी होगी, तीनों ताल होगी। तो सही उत्तर इसका ए हो जाएगा, सी हो जाए, ई हो जाएगा, सॉरी क्या हो जाएगा, ई इसका सही उत्तर हो जाएगा, ये सभी, ठीक है। क्या हो जाएगा सही उत्तर? ये सभी, बारह मात्रा की ताल, आठ मात्रा की ताल, सोलह मात्रा की ताल, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, मांड कहाँ की प्रसिद्ध शैली है? मांड कहाँ गाया जाता है? आप लोगों को एक गीत याद होगा, खैर अभी नहीं बताऊंगी, पहले आप लोग उत्तर बताइए फिर बताऊंगी। हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, मालवा, गुर्जन या फिर एक से अधिक, क्या होगा सही उत्तर? पहले आप लोग उत्तर दे दीजिए, उसके बाद मैं इसके बारे में कुछ विशेष बताऊंगी आप लोगों को। बताइए जल्दी से क्या होगा। आपने एक बहुत प्रसिद्ध आ, मतलब गीत सुना होगा, वो मांड ही, मांड का ही प्रकार है, मतलब मांड ही है वो, बहुत बार सुना होगा और एक बार नहीं। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। बी, C, B, very good. क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से बताओ। इसका सही उत्तर होगा एक से अधिक, ई इसका सही उत्तर होगा। पूछो क्यों? ये गुर्जन में, गुर्जन क्षेत्र में, मालवा क्षेत्र में और राजस्थान क्षेत्र में, इन तीनों क्षेत्रों में गाया बजाया जाता है मांड। अब आपको याद होगा एक गाना, हम्म, केसरिया वालम आवो हमारे देश, सभी ने सुना है ना, वो मांड ही है, ठीक है। हाँ बिल्कुल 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 वही केसरिया वालम, एकदम ठीक कहा। तो वही है क्या, वो है आपकी मांड, ठीक है। तो ये तीनों क्षेत्रों में गाया बजाया जाता है, यानी कि एक से अधिक इसका उत्तर होगा ई। अगला प्रश्न, मांड समारोह का आयोजन कब किया जाता है? दिसंबर में, नवंबर में, अक्टूबर में या फिर सितंबर में? बिल्कुल जल्दी से बताओ क्या होगा, जल्दी से उत्तर दो। हाँ बिल्कुल, जिलाई जी का एकदम ठीक कहा, एकदम ठीक। चलो जल्दी से उत्तर दो फटाफट से, क्या हो जाएगा? मांड समारोह का आयोजन कब किया जाता है? हाँ बिल्कुल, मुझे समझ रही थी मैं, इसी वजह से आप लोगों ने किया। वो तो मैं तभी समझ गई थी जब आप लोगों ने राजस्थान चुना, लेकिन वो मालवा क्षेत्र राजस्थान से लगा हुआ ही है ना, गुर्जन क्षेत्र भी लगा हुआ है, तो वहां भी गाया जाता है। बताइए जल्दी से, कबीरपंथी गाने गाए जाते हैं, कबीरपंथी गीत गाए जाते हैं उधर, बिल्कुल टच होकर वहीं से, राजस्थान से। बताइए जल्दी से क्या होगा, जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? हाँ आज के सवाल में आप लोगों को मजा आने वाला है, बहुत सारी नई चीज़ें सीखोगे, इसीलिए मैं वो प्रश्न सारे लेकर के आई हूँ जो कभी ना कभी किसी ना किसी तरह से देखने को मिले हैं, है ना। मैं कुछ भी नहीं छोड़ूंगी, ऐसा एक भी प्रश्न नहीं छोड़ूंगी जो आप लोगों के को ना मिले। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? मांड समारोह कब आयोजित किया जाता है? देखिए तीन नवंबर को होता है, तीन नवंबर को होता है हर साल। और किस उपलक्ष्य में होता है? तीन नवंबर को बीकानेर में किया जाता है इसको। कहाँ पर? बीकानेर में इस समारोह को किया जाता है। और आपने जिलाई जी का नाम तो सुना ही होगा, है ना, समझ रहे हैं ना, जिलाई जी का नाम सभी ने सुना होगा। जिलाई बाई की पुण्यतिथि है ये। क्या है ये? जिलाई बाई की पुण्यतिथि पर। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, जिलाई बाई जी की पुण्यतिथि पर होता है, ठीक है। चलिए चलिए <clears throat> अगला प्रश्न, नाटी के कितने प्रकार हैं? नाटी के कितने प्रकार हैं? अट्ठारह, बीस, चौदह, पंद्रह या इनमें से कोई नहीं? बताइए जल्दी से क्या होगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तीन नवंबर को बीकानेर में होता है, उसी दिन जिलाई बाई जी की पुण्यतिथि, उसी दिन उनकी मृत्यु हुई थी, हर साल होता है। बताइए जल्दी से उत्तर क्या हो जाएगा, जल्दी से उत्तर दीजिए। दीपिका घराने में एक बार पढ़ा चुकी हूँ, आप पुरानी एस्टेट की क्लासेस देखेंगे तो उसमें मैं घराने पढ़ा चुकी हूँ। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर।
फटाफट से उत्तर दीजिए, क्या होगा उत्तर? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। नाटी के कितने प्रकार हैं? कितने हो जाएंगे? नाटी के प्रकार हो जाएंगे आपके बीस। कितने हो जाएंगे? बीस। लेकिन प्रचलन में कितने हैं? अगर आपसे कोई पूछे नाटी के कितने प्रकार प्रचलन में हैं, तो प्रचलन में प्रकार हैं चौदह। प्रचलन में जो प्रकार हैं वो चौदह हैं, कुल प्रकार बीस है। ठीक है, छह ऐसे प्रकार हैं जो अब प्रचलन में नहीं है। ठीक है, तो सही उत्तर इसका बी होगा। अगला प्रश्न, रसिया गीत के नाम से कौन सा गीत प्रसिद्ध है? किस गीत को आप रसिया गीत के नाम से जानते हैं? कजरी, चैती, होली, नाटी, इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा। हाँ, अगर आप प्रोत्साहित ही करना चाहते हैं कि मैम हमारे यहाँ, हमारे लिए यहाँ इतने समय से खड़ी हैं और सुबह से लेकर शाम तक हमारे लिए इतना कुछ करती हैं, तो लाइक बनता है क्लास को, है ना। तीन सौ से ज़्यादा बच्चे, लगभग साढ़े तीन सौ बच्चे आज हमारे यहाँ उपस्थित हैं, तो लाइक तो बनता है, है ना। प्रति व्यक्ति एक लाइक तो बनता ही है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। बाकी मैं कहूँगी नहीं, दोबारा एक ही बार कहा है मैंने, ये मेरा प्रोत्साहन है और कुछ नहीं। आप लोगों का प्रोत्साहन ही दिखाता है आपका एक लाइक। क्या हो जाएगा सही उत्तर? सी। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। रसिया गीत के नाम से कौन सा गीत प्रसिद्ध है? देखिए, रसिया गीत के नाम से जाना जाता है आपका होली। ठीक है, किसको जानते हैं? होली को रसिया गीत के नाम से जाना जाता है। और ये दो प्रकार की होती है, दो प्रकार से होली गाई जाती है। कितने प्रकार से गाई जाती है? दो प्रकार से। एक साधारण होली होती है, एक राजपूती होली होती है। कितने प्रकार से? दो प्रकार से गाई जाती है। पहली है आपकी साधारण होली और दूसरी है आपकी राजपूती होली। दूसरी क्या है? राजपूती होली। और मैंने एक चीज और बताई थी, वो भी याद रखनी है कि होली और होरी दोनों अलग-अलग चीजें हैं। होरी जो है, होरी वो कहा जाता है धमार को, और होली है एक लोकगीत, तो दोनों को अलग-अलग रखना, मिला मत देना, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? सी, होली। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। आंध्र प्रदेश में गरबा को किस नाम से जानते हैं? आंध्र प्रदेश में भी गरबा किया जाता है, लेकिन किसी और नाम से जाना जाता है। हाँ बिल्कुल, होली में वो है ना, आज बिरज में होली रे रसिया, होली रे रसिया, जगजोली रे रसिया, वो सुना होगा आप लोगों ने। हाँ बिल्कुल सही बात, वही वही वही। चलिए जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा।
आंध्र प्रदेश में गरबा को किस नाम से जाना जाता है? गोफा, गरबा, कोलाट्टम, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। बताइए जल्दी से क्या होगा। हाँ बिल्कुल सही बात। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। सी। और कोई उत्तर जल्दी जल्दी देना है, रुकना नहीं है। और कल जो रैपिड फायर आपके लिए रहने वाला है, उस रैपिड फायर में मैं आप लोगों के लिए टाइम रखूंगी, टाइमर रखूंगी। कल टाइमर से होंगे प्रश्न, ध्यान रखना। कल रैपिड फायर है दो घंटे का, सौ प्रश्न होंगे कल दो घंटे में। कल आपको ऐसे पटापट से उत्तर देने हैं, ठीक है। कल हम सौ प्रश्न रखने वाले हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि सौ से एक भी कम ना हो, एक ज़्यादा हो चलेगा, कम नहीं हो। क्या हो जाएगा सही उत्तर? सी, कोलाट्टम, ठीक है। कोलाट्टम कहा जाता है आंध्र प्रदेश में गरबा को। अगले प्रश्न पर आ जाते हैं, प्रश्न संख्या सोलह। चैती किस मास में गाई जाती है? किस महीने में चैती को गाया जाता है? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। चैती किस महीने में गाई जाती है? सावन, भादों, चैत, वैशाख, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए क्या होगा। बिल्कुल एकदम ठीक, सही कहा। जल्दी से बताइए क्या हो गया उत्तर, क्या होगा? फटाफट से उत्तर दीजिए। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, देखा आज आप याद करके जाओगे यहाँ से बहुत सारी चीजें। बताइए जल्दी से क्या होगा। कोलाट्टम। अच्छा एक चीज और है, आज हमें याद तो करनी ही है बहुत सारी चीजें, और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे, जितने भी ज़्यादा बच्चे इस सेशन को देखेंगे, समझिए उतने ही बच्चों का फ़ायदा। तो हमें सेशन को शेयर इस तरीके से करना है। आज ये सेशन एक हज़ार कूदना चाहिए, और ये कौन करेगा सेशन को एक हज़ार कौन करेगा? जैसे कहते हैं ना, देश की रक्षा कौन करेगा? हम करेंगे, हम करेंगे, हम करेंगे। हैं कैसे करेंगे? तन से करेंगे, मन से करेंगे, धन से करेंगे। ऐसे ही बोलते थे ना बचपन में, भारत माता की जय। <laughs> चलिए बताइए क्या होगा उत्तर। चैती गाई जाती है आपकी, चैती और कजरी। अगर मैं चैती की बात करूं तो चैत में गाई जाती है कजरी। चैती कब गाई जाती है? चैत्र वैशाख वाला चैत्र, ठीक है, जिसमें आपके क्या आते हैं, चैती वो महीना है, चैती आ, वो प्रकार है जो चैत्र में गाई जाती है, जिस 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 समय आपके नवरात्र होते हैं, है ना। लेकिन लेकिन कजरी पूछने लगे कब गाई जाती है, तो कजरी गाई जाती है सावन में, ठीक है। सावन में झूले पर बैठकर कजरी गाई जाती है, बिरह के गीत, ठीक है। चलिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चैती का काव्य किस भाषा में लिखा जाता है? चैती का काव्य किस भाषा में लिखा जाता है? जैसे कि हमने कजरी पर बात की थी, तो कजरी तो बुंदेली भाषा में भी होती है, कजरी आपकी किस में होती है? भोजपुरी भाषा में भी होती है, और कजरी आपकी किस में होती है? अवधी भाषा में भी होती है। ऐसे ही चैती किस भाषा में गाई जाती है? अवधी, भोजपुरी, हिंदी, बुंदेली या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर? मैं पढ़ा पाती भोजपुरी में, लेकिन भोजपुरी सच कहूँ आती नहीं है, बहुत दुख है, समझ में आती है, बोल नहीं पाती हूँ, समस्या बोलने में है, है ना। जल्दी से बताइए क्या होगा।
फटाफट से उत्तर देंगे सभी लोग। चैती का काव्य किस भाषा में लिखा जाता है? जल्दी जल्दी बताइए, क्या होगा सही उत्तर? चैती का काव्य किस भाषा में लिखा जाता है? क्या हो जाएगा सही उत्तर? भोजपुरी में लिखा जाता है। किस में लिखा जाता है? भोजपुरी में लिखा जाता है चैती का काव्य। ठीक है, अब ये देखो कि चैती कितनी प्रकार की होती है, तो तीन प्रकार की चैती होती है। खड़ी चैती, इसी को झूमर चैती भी कहते हैं। चैती के प्रकार, पहली खड़ी चैती, जिसको आप झूमर चैती के नाम से भी जानते हैं। झूमर चैती, खड़ी चैती एक ही बात है। ठीक है, दूसरा प्रकार जो है आपका वो कहलाएगा निर्गुण चैती। क्या हो जाएगी? निर्गुण चैती। और तीसरा जो प्रकार है वो है झलकुटिया। निर्गुण और फिर हो जाएगा झलकुटिया। ठीक है, झलकुटिया, निर्गुण, खड़ी चैती या फिर जिसको आप झूमर चैती के नाम से भी जान रहे हैं। ठीक है, इसी को चंजरिया चैती भी कहते हैं। झलकुटिया को ही क्या किस नाम से जान रहे हैं? चंजरिया चैती के नाम से जान रहे हैं। ठीक है, अच्छा हाँ, एक गड़बड़ हो गई भाई, एक गड़बड़ हो गई। खड़ी चैती, झूमर चैती और निर्गुण चैती ये एक ही हैं। ठीक है, ये एक ही है। दूसरा प्रकार है आपका झल झलकुटिया का। ठीक है, दूसरा प्रकार है झलकुटिया का। ठीक है, झलकुटिया हो गया, इसी को हम चंजरिया नाम से बुला रहे हैं। किस नाम से बुला रहे हैं? चंजरिया नाम से बुला रहे हैं। ठीक है, चंजरिया हो गई, झलकुटिया हो गई, ये एक ही प्रकार है। ठीक, इसके अलावा तीसरा जो प्रकार है वो है धाटो चैती। कौन सी है? धाटो, धाटो चैती। तो ये तीन प्रकार चैती के हो गए जो प्रसिद्ध हैं। हालांकि आप लोगों को मुझसे ज्यादा पता होगा इस बारे में, है ना। चलिए आगे बढ़ती हैं चीजें। चैती किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? कहाँ पर चैती ज्यादा गाई जाती है? तो कहाँ? आरा, उत्तर प्रदेश, छपरा, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा? चैती किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? आरा, उत्तर प्रदेश, छपरा या फिर इनमें से कोई नहीं, या फिर एक से अधिक। क्या हो जाएगा? बिल्कुल गणेश चिंता मत करो, आज की क्लास भी आप लोगों को मिल चुकी है, है ना। आज की क्लास की पीडीएफ मैंने अभी क्लास में आने से पहले नौ बजे से पहले आप लोगों को शेयर करा दी है, और ये वाली पीडीएफ जैसे ही क्लास खत्म होगी कल सुबह तक आप लोगों को मिल जाएगी। देखो अभी तो मैं वादा नहीं कर सकती क्योंकि ग्यारह बजे मैं फ्री होंगी आप लोगों से, तो आप समझ पा रहे हैं कि बारह बजे तक तो पहुंचूंगी, उसके बाद मैं खाना भोजन खाऊंगी बारह बजे, तब सोते सोते दो बज जाएंगे। आप लोगों के लिए कल के लिए भी तो तैयारी करनी है। रैपिड फायर क्वेश्चंस हैं, सौ प्रश्न हैं, सब किताब से बनाना है तो समय तो लगेगा, है ना। क्या हो जाएगा सही उत्तर? चैती किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा।
बिल्कुल सही बात, एक से अधिक इसका उत्तर होगा। पूछो कैसे? क्योंकि चैती जो है आपकी वो कहाँ कहाँ गाई जाती है? उत्तर प्रदेश में भी, आरा में भी और छपरा में भी। ठीक है, तीनों जगह गाई जाती है। पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी चैती गाई जाती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। रागबद्ध तथा तालबद्ध विशेष स्वर रचना, रागबद्ध हो तालबद्ध हो, ऐसी विशेष स्वर रचना को क्या, ध्यान रखना शब्द रचना नहीं कही है, स्वर रचना कही है, क्या कहलाती है? चतुरंग, त्रिवट, दादरा, सरगम। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा प्रश्न का उत्तर दो जल्दी से, क्या होगा? मैंने क्या कहा? रागबद्ध और तालबद्ध, राग से बंधी हो ताल से बंधी हो, लेकिन कैसी रचना है? स्वर रचना है, शब्द रचना नहीं है, गीत रचना नहीं है, क्या है? स्वर रचना। क्या कहलाएगी? चतुरंग, त्रिवट, दादरा, सरगम। क्या होगा? श्रुतिमयी जी पीडीएफ आपको मिलेगी Bihar Adda247 के टेलीग्राम चैनल पर। ठीक है, चलिए बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा प्रश्न का उत्तर, जल्दी से सभी लोग दो। क्या होगा? क्या होगा प्रश्न का उत्तर? D, very good. क्या होगा प्रश्न का उत्तर? अच्छा, बी सी डी ई सब हैं। मैंने जोर देकर कहा शब्द रचना नहीं है, गेय है, स्वरबद्ध है, तालबद्ध है, रागबद्ध है, तो क्या हो जाएगी? सरगम हो जाएगी, है ना? क्या हो जाएगी? सरगम। एक आपने सरगम सुनी होगी, ऐसे है, हम्म, सा सा रे सा सा रे गा रे सा सा रे गा म गा रे सा सा रे गा म प म गा रे सा सा रे गा म प ध प म गा रे सा सा रे गा म प ध नी ध प म गा रे सा सा रे गा म प ध नी सा नी ध प म गा रे सा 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 नी सा सा नी ध नी सा सा नी ध प ध नी सा सा नी ध प म प ध नी सा सा नी ध प म ग म प ध नी सा सा नी ध प म ग रे ग म प ध नी सा सा नी ध प म ग रे सा रे ग म प ध नी सा। ये बहुत प्रसिद्ध सरगम है, बहुत बार मतलब सुनी होगी शायद आप लोगों ने, सरगम है ये, है ना। दादरा में कितने अंतरे होते हैं बताइए जल्दी से, क्या होगा? दादरा में कितने अंतरे होते हैं? तीन, चार, पांच, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। दादरा में कितने अंतरे होते हैं बताओ जल्दी से। हाँ बिल्कुल, एक एक और सुनाई जाती थी वो, सारे गा रे गा मा गा मा प म प ध प ध नी ध नी सा सा नी ध नी ध प ध प म प म ग मा ग रे ग रे सा ऐसे ही थी ना। एक और थी, सारे गा सारे गा सारे गा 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 रे गा मा रे गा मा रे गा मा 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 गा मा प गा मा प गा मा प प प प म प ध म प ध म प ध ध ध ध प ध नी प ध नी प ध नी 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 ध नी सा ध नी सा ध नी सा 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 सा। फिर वापस ऐसे ही है, है ना। बताइए जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। दादरा में कितने अंतरे होते हैं? बिल्कुल सही बात, एक से अधिक इसका उत्तर होगा। क्यों? कम से कम तीन और ज्यादा से ज्यादा चार। कम से कम तीन होंगे, ज्यादा से ज्यादा चार होंगे, ठीक है। तो तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, इसलिए उत्तर एक से अधिक हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, दादरा क्या है? दादरा श्रृंगार प्रधान है, विरह प्रधान है, रस प्रधान है, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताओ क्या हो जाएगा? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर। शुक्रिया, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आप सभी का जो प्रेम है ना, वो मेरे लिए अद्भुत है, अनमोल है। उस प्रेम जैसा कोई नहीं है। और आप, आप सभी साथियों के, आप सभी मेरे प्यारे भाई और बहनों के प्रेम के लिए मैं यहाँ इतनी रात को इसीलिए खड़ी हूँ, है ना। सुबह से खड़ी हूँ, अभी तक खड़ी हूँ। जल्दी से बताइए क्या होगा। एक बहुत प्रसिद्ध सरगम है, आ, मतलब हमारे गुरुजी सुनाया करते थे, सा ग रे मा ग प म ध प नी ध सा सा ध नी प ध म प ग मा रे ग सा। आप सभी लोगों को अगर गला तैयार करना हो ना तो इसका दुगुन, इसका चौगुन करके थोड़ा थोड़ा रोज रोज रियाज किया करिए, है ना। इतने सारे तो मैंने अभी बता दिए आप लोगों को। बताइए जल्दी से क्या होगा। <laughs> हाँ, ऑप्शन फाइव तक नहीं रखा, सभी में ऑप्शन फाइव थोड़ी होंगे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये सभी अलंकार थे। सरगम भी वही होती है, अलंकार सरगम ही होते हैं, ठीक है। अलंकार भी एक तरीके की सरगम ही होते हैं। चलिए, नहीं मेरे एक गुरुजी नहीं रहे हैं, खूब सारे गुरुजी रहे हैं मेरे। मेरी माँ भी मेरी गुरु रही हैं, मेरे मामा भी मेरे गुरु रहे हैं, मेरे गुरु डॉक्टर विशाल दीक्षित भी रहे हैं जो हमारे स्कूल टीचर थे और बहुत ही सुंदर गाते भी थे और बहुत ही अच्छे इंसान भी हैं, है ना। चलिए क्या हो जाएगा सही उत्तर? दादरा कैसा है जल्दी से बताइए। हाँ बिल्कुल, कल भी क्लास है, परसों भी, आप लोगों को रोज आना है। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। इसका उत्तर होगा ये श्रृंगार प्रधान भी है और रस प्रधान भी है। पूछो क्यों भाई, श्रृंगार भी तो रस ही है, तो ए और सी दोनों उत्तर होंगे, इसीलिए हो जाएगा ई उत्तर, ठीक है। क्या हो जाएगा? ई उत्तर। चलिए अगला प्रश्न, दादरा किस ताल में गाया जाता है? दादरा किस ताल में गाया जाता है? पीलू, देस, छिंझोटी, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताओ जल्दी से क्या होगा।
जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, फटाफट से बताइए सभी लोग। हाँ बिल्कुल, एक बहुत प्रसिद्ध, आप लोगों ने शायद सुनी होगी, बहुत प्रसिद्ध गजल है, वो है ना, हम्म, दिल जलाने की बात करते हो, आशियाने की बात करते हो, दिल जलाने की बात करते हो, मुझको अपनी खबर नहीं यारो, मुझको अपनी खबर नहीं यारो, तुम ज़माने की बात करते हो, है ना। चलिए बताइए क्या होगा। मुझे लगता है आप में से काफ़ी सारे बच्चों को ये आती होगी गज़ल, हालांकि मेरी फेवरेट गज़लों में से एक है। क्या हो जाएगा सही उत्तर? हाँ जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। दादरा किस ताल में गाया जाता है? फटाफट से बताइए। सारे रागों में। अच्छा ताल लिख दिया क्या, राग होगा, sorry sorry sorry, I apologise, राग होगा। समझ तो आप लोग गए है ना, समझ तो आप लोग गए, यहाँ राग होगा, कोई बात नहीं। पीलू, देस, झिंझोटी, इन तीनों रागों में गाया जाता है, इसका मतलब एक से अधिक इसका उत्तर होगा। पीलू राग में भी दादरा गाया जाता है, देस राग में भी दादरा गाया जाता है, झिंझोटी राग में भी दायता गा जा, दादरा गाया जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न बताइए जल्दी से क्या होगा। टप्पा किस ताल में गाया जाता है? टप्पा तो आप लोगों को पता ही होगा है ना, जल्दी से बताइए क्या होगा। टप्पा किस ताल में गाया जाता है? टप्पा ताल में, पंजाबी त्रिताल में, दीपचंदी ताल में, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी क्या होगा। हाँ हाँ मैं समझ गई किरकिरी जी, मैं समझ गई, वो सब बच्चे जानते हैं कि ये टाइपिंग मिस्टेक बहुत कॉमन है, आप लोग समझदार लोग हैं। ठीक है, बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से बताइए क्या होगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। हम्म, कोठे ते आ माहिया, गाया था जगजीत जी ने और चित्रा जी ने, टप्पे गाए हैं कुछ, हालांकि मुझे शब्द याद नहीं है। क्या हो जाएगा सही उत्तर?
टप्पा किस ताल में गाया जाता है? देखो, टप्पा ताल में भी गाया जाता है और पंजाबी त्रिताल में भी, दोनों में गाया जाता है, इसलिए उत्तर हो जाएगा एक से अधिक। क्या होगा सही उत्तर? एक से अधिक, ठीक है। तो इसका उत्तर डी होगा। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न बताओ सभी लोग, गजल को भारत में प्रसारित करने का श्रेय किस व्यक्ति को जाता है? ध्यान रखना, प्रश्न पर थोड़ा सा ध्यान देना। मैंने कहा है गजल को भारत में प्रसारित करने का श्रेय किसको जाता है? पहली बार भारत में किसने प्रसारित किया? शोरी मियां, अमीर खुसरो, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? गजल को भारत में प्रसारित करने का श्रेय किस व्यक्ति को जाता है? बताइए जल्दी से क्या होगा। हाँ सही बात है सचिन, एकदम ठीक। आज आप सभी लोगों के अंदर के गायक और गायिकाएं बाहर आ रही होंगी, है ना। देखो, संगीत एक ऐसी चीज है जो इंसान को हल्का बनाए रखती है, है कि नहीं? हम जैसे लोगों के अंदर सबसे खास बात यही है कि ईश्वर का वरदान है हमारे ऊपर। नौकरी तो करेंगे ही करेंगे, अपने साथ अपनी चीजें भी जोड़ कर रखेंगे, है कि नहीं? कला है ना। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। बी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। क्या हो जाएगा उत्तर? गजल को भारत में प्रसारित करने का श्रेय किस व्यक्ति को जाता है? क्या होगा सही उत्तर? देखो, भारत में लाना और भारत में प्रसारित करना, मैं थोड़ा सा अलग अलग चीजें हो जाएंगी। इसको भारत में लाकर प्रसारित किया ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने, लेकिन एक बार गजल यहाँ पर आई और प्रसारित हो गई तो उसका प्रचार प्रसार करना बाद में अमीर खुसरो ने किया। भारत में आने के बाद, भारत में आने के बाद जो प्रचार प्रसार हुआ है वो किसने किया? वो किया आपके अमीर खुसरो ने, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न क्या है? गजल को गाया जाता है दादरा ताल में, कहरवा ताल में, रूपक ताल में, पश्तो ताल में, या फिर ये सभी? बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए। अच्छा, क्लास में बोरियत किसको महसूस हो रही है? हाथ उठाओ। किसको क्लास में बोरियत महसूस हो रही है? हाथ उठाओ जल्दी से, बताइए क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए क्या होगा। हाँ बिल्कुल, जल्दी से बताइए, फटाफट से उत्तर दीजिए। गजल को दादरा ताल में, कहरवा ताल में, रूपक ताल में, पश्तो ताल में, या ये सभी, किस ताल में गाया जाता है? क्या होगा उत्तर? देखिए ये पांचवा जो मैं ऑप्शन डालती हूँ जानबूझ के डालती हूँ, है ना। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, सभी लोग उत्तर देंगे, क्या होगा?
इसका सही उत्तर हो जाएगा ये सभी, ये इन सभी तालों में गाया जाता है गजल को, ठीक है। दादरा, कहरवा, रूपक, पश्तो, सारे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, गजलें गाई जाती हैं, गजलें गाई जाती हैं देस राग में, पहाड़ी राग में, भैरवी राग में, खमाज राग में, या ये सभी? बताइए जल्दी से क्या होगा। सोनिका बालक, मेरे बाल आपको पास नहीं कराएंगे, पास कराएगी पढ़ाई, समझ ला। बाल को क्या फर्क पड़ता है कि इंसान देखने में कैसा है, इंसान का मन सुंदर होना चाहिए, है ना। जल्दी से बताइए क्या होगा। हम्म, तोरा मन दर्पण कहलाए। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। हाँ कोई बात नहीं, कभी पांच भी होंगे कभी चार भी होंगे, सब करना है। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। गजलें गाई जाती हैं देश में, पहाड़ी में, भैरवी में, खमाज में, ये सभी। इसका उत्तर तो मुझे पता था, सब लोग यही देंगे और देना भी चाहिए। क्या हो जाएगा सही उत्तर? क्या होगा इसका सही उत्तर? ये सभी होगा, ठीक है, ये सभी। इसके अलावा दरबारी राग में भी गाई जाती हैं, दरबारी या कल्याण राग में, ठीक है, दरबारी और कल्याण राग में भी गजलें गाई जाती हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न संख्या सत्ताईस, ठुमरी कितने अंगों में गाई जाती है? ठुमरी, ठुमरी को कितने अंगों में गाया जाता है? बताइए जल्दी से क्या होगा। ठुमरी कितने अंगों में गाई जाती है? दो, तीन, चार, पांच, इनमें से कोई नहीं। बताओ कितने कितने अंगों की ठुमरी है? फटाफट से उत्तर दो सभी लोग। एक बहुत प्रसिद्ध ठुमरी है, मुझे पूरी ठुमरी तो याद नहीं है अभी, बहुत समय पहले गाई थी, वो है ना, न मानूंगी न मानूंगी न मानूंगी पिया प्यारे तो है कृष्ण के मनाए से मैं न मानूंगी न मानूंगी न मानूंगी। बताइए जल्दी से क्या होगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर। कितने अंग की ठुमरी है प्रसिद्ध? देखिए दो ही अंग हैं जिनकी ठुमरी प्रसिद्ध है, दो ही अंग हैं। एक तो पंजाब अंग है, पंजाब अंग की ठुमरी होती है, और दूसरी आपकी पूर्वी अंग की ठुमरी होती है। इसकी पूर्वी अंग की ठुमरी। अब मैंने आप लोगों को पहले भी कई बार बताया था कि देखिए पंजाब अंग की ठुमरी में तो पंजाबी में ही गाई जाती है, है ना, लेकिन जो पूर्वी अंग की ठुमरी है वो दो अलग अलग जगह पर, बनारस की भी प्रसिद्ध है, लखनऊ की भी प्रसिद्ध है, है ना, तो दो अंग हो गए। चलिए अगला बताइए क्या हो जाएगा। थापिया बाज किसे कहते हैं? थापिया बाज ध्रुपद की तालों को, धमार की तालों को, ख्याल की तालों को, या एक से अधिक? बताइए जल्दी से क्या होगा।
फटाफट से उत्तर दो। हाँ बिल्कुल। हमारी अटरिया पे आजा रे सवरिया, देखा देखी तनिक हुई जाए रे। बिल्कुल। हाँ एक वो भी है, आ, देखो ध्यान नहीं आ रही है, बहुत प्रसिद्ध ठुमरी है वो भी। हम्म, सा गा मा प मा प नी सा सा नी ध प मा प नी ध प मा ग रे गा सा, आज शाम मोहलई बांसुरी बजाए के, आज शाम आज शाम आज शाम। ये ठुमरी मैंने गाई थी जब मैं इलेवेंथ क्लास में थी, स्टेट लेवल पर, दिल्ली स्टेट पर। <laughs> बताइए क्या होगा? थापियाबाज किसको कहते हैं? जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। देखिए ध्रुपद की तालों को कहा जाता है थापियाबाज। ये खुले बोलों की ताल होती हैं। ये कैसी होती हैं? खुले बोलों की ताल होती हैं ये, ठीक है। और पहले ये पखावज पर बजाई जाती थी। किस पर बजाई जाती थी? पखावज पर बजाई जाती थी। और आप लोगों को ये भी याद होगा कि ध्रुपद जो है वो गंभीर गीत है, गंभीर प्रकार का गीत है, तो सीधी सी बात है कि इसीलिए उसके साथ पखावज की संगति हुआ करती थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न बताइए, ध्रुपद में प्रयोग की जाने वाली तालें कौन कौन सी हैं? बताइए जल्दी से क्या होगा। ध्रुपद में प्रयोग की जाने वाली तालें कौन कौन सी हैं? तीव्रा है, सूल ताल, आड़ा चार ताल, रुद्र ताल या ये सभी? क्या हो जाएगा उत्तर? बिल्कुल बिल्कुल, प्रश्न का उत्तर दो जल्दी से, क्या होगा? ध्रुपद में प्रयोग की जाने वाली तालें तीव्रा, सूलताल, आड़ा चार ताल, रुद्र ताल, ये सभी। क्या होगा उत्तर? शेयर करिए दबा के। इस समय 380 बालक हैं, आज हमें 500 पार जाना है, है ना? हमें दिखानी है अपनी संगीत की ताकत। क्या हो जाएगा? हाँ बिल्कुल बिल्कुल पीडीएफ मिलेगी, बेफिक्र रहो, सबको पीडीएफ मिलेगी। केक कटेगा, सब में बटेगा, बेफिक्र रहो। सभी लोग पत्तल लेकर खड़े रहो, सभी को केक मिलेगा। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा? हाँ बिल्कुल याद पिया किया है, बहुत बढ़िया। क्या हो जाएगा सही उत्तर? ये सभी। ध्रुपद जो गाया जाता है वो तीव्रा में भी, सूल ताल में भी, आड़ा चार ताल में भी, रुद्र ताल में भी, इन सभी तालों में गाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बताते हैं अगला प्रश्न, दक्षिण भारतीय शैली में भजन को क्या कहते हैं?
जल्दी से बताइए। हाँ बिल्कुल आ, शीतल जी, हम रोज़ डेली आते हैं, तीन बज, तीन बजे से चार बजे तक रोज़ हमारी शाम को क्लास होती है, ठीक है। तो तीन से चार आपको रोज़ मिलूंगी मैं इसी बिहार अड्डा पर। आप चाहे बीपीएससी टीचर की तैयारी कर रहे हो, music teacher की, चाहे ईएमआरएस की तैयारी कर रहे हो आप सभी लोग, चाहे आप डीएसएसबी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप आगे आने वाला भविष्य में टीजीटी पीजीटी आपके केवीएस एनवीएस में भी आएंगे, यूपी में भी आएगा, तो सभी के लिए ये क्लास आपको काम करेगी बराबर। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। आप लोग बराबर यूट्यूब पर बने रहिए, ये फायदा पहुंचाएगी आपको बहुत ज्यादा। क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। नहीं, आड़ा चार ताल में किसने कहा कि ख्याल गाया जाता है? भाई मैंने नहीं सुना। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। दक्षिण भारतीय शैली में भजन को क्या कहते थे? पदम, कीर्तनम, षणमुखम, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। इसको अंग मत पढ़ लेना, ये म है, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर। कीर्तनम कहा जाता था। क्या कहा जाता था? कीर्तनम कहा जाता था, कहा जाता है दक्षिण भारतीय शैली में भजन को, ठीक है। आप लोगों ने सुना होगा चैतन्य महाप्रभु का नाम सभी ने सुना है। चैतन्य महाप्रभु कीर्तन ही करते थे, उसको कीर्तनम ही कहा जाता था क्योंकि वो भजन गाया करते थे, ठीक है। ये कीर्तन पद तभी निकला है। चलिए अगला प्रश्न, लावणी किस क्षेत्र का लोकगीत है? नृत्य में भी काम आता है, गाने में भी काम आता है लावणी। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, केरल, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से उत्तर क्या होगा, जल्दी से उत्तर दो सभी लोग, फटाफट से उत्तर दीजिए क्या हो जाएगा। लावणी किस क्षेत्र का लोकगीत है? बताइए जल्दी से क्या होगा। लावणी किस क्षेत्र का लोकगीत है? क्या होगा? C, D, B, very good, C. क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या होगा सही उत्तर? रोज रोज आंखों तले एक ही सपना चले, रात भर काजल जले, आंखों में जिस तरह ख्वाबों का दिया जले, और रोज रोज आंखों तले। क्या हो जाएगा? सी, महाराष्ट्र, ठीक है। लावणी बहुत प्रसिद्ध प्रसिद्ध है महाराष्ट्र में, ठीक है। चलिए, उत्तर भारत की रागमाला को दक्षिण संगीत पद्धति में किस नाम से जानते हैं? हम जिसे उत्तर भारत में रागमाला कहते हैं उसे दक्षिण भारत में क्या कहते हैं? रागमाला, रागमालिका, रागमंजरी, रागमाली या इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए क्या हो जाएगा। जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे क्या होगा उत्तर।
पूर्णिमा, आपको कुछ नहीं करना है, Bihar Adda247 का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहां आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। आज की पीडीएफ वहां अपलोड हो चुकी है, अभी वाली जो पीडीएफ है वो जब क्लास खत्म होगी उसके बाद कल सुबह तक आपको ये पीडीएफ वहां मिल जाएगी, ठीक है। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। हम्म, श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हर भव भय दारुणम। क्या हो जाएगा सही उत्तर? जिसे हम रागमाला कहते हैं उत्तर भारत में, उसे दक्षिण भारत में किस नाम से जानते हैं? उसे हम जानते हैं किस नाम से? जल्दी से बताइए। अच्छा एक चीज और, एक, एक प्रश्न का उत्तर और दे रही हूं। महाराष्ट्र में लावणी गाई जाती है, इसके साथ किस वाद्य की संगति होती है? किस वाद्य की संगति इसके साथ होती है? तो इसके साथ चंग वाद्य की संगति होती है। कौन सा वाद्य? चंग वाद्य, ठीक है, चंग वाद्य बजाया जाता है इसके साथ। चलिए अगला प्रश्न जो हम पूछ रहे थे, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? राग मालिका कहा जाता है उसे। क्या कहते हैं? राग मालिका, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। उत्तर भारत का ध्रुपद दक्षिण भारत में किस नाम से जाना जाता है? जिसे हम उत्तर भारत में ध्रुपद कहते हैं उसे दक्षिण भारत में किस नाम से जानते हैं? कीर्तनम, जावली, कृति, पदम, इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर। फटाफट से सभी लोग उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा? उत्तर भारत का जो ध्रुपद है उसे दक्षिण भारत में किस नाम से जानते हैं? बताइए जल्दी से क्या होगा। जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? फटाफट से बताइए क्या होगा। उत्तर देने में थोड़ी सी स्पीड दिखानी है सभी लोगों को। क्या हो जाएगा उत्तर? उत्तर भारत का जो ध्रुपद है उसे दक्षिण भारत में किस नाम से जानते हैं? उसे हम किस नाम से? पदम के नाम से जानते हैं। किस नाम से? पदम, ठीक है। उत्तर भारत का ध्रुपद है, दक्षिण भारत का पदम है। अगले प्रश्न पर आएंगे। उत्तर भारत की ठुमरी को दक्षिण भारत में किस नाम से जानते हैं? जिसे हम यहाँ पर ठुमरी कहते हैं उसे दक्षिण भारत में क्या कहा जाता है? कीर्तनम, जावली, पदम, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। उत्तर भारत की ठुमरी को दक्षिण भारत में किस नाम से जाना जाता है? बताओ जल्दी से क्या होगा। फटाफट से उत्तर दीजिए, जल्दी जल्दी बताइए सभी लोग क्या होगा। उत्तर भारत की ठुमरी को दक्षिण भारत में किस नाम से जाना जाता है? क्या हो जाएगा सही उत्तर? कीर्तनम, जावली, पदम अथवा इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर? जावली।
क्या हो जाएगा सही उत्तर? बिल्कुल सही बात, उसे जावली के नाम से जाना जाता है। ठीक है, उत्तर भारत में हम उसे ठुमरी कहते हैं, दक्षिण भारत में हम उसे जावली कहते हैं। अगला प्रश्न, जावली को किस ताल में गाया जाता है? आपकी जो जावली विधा है, गेय विधा, इसे किस ताल में गाते हैं? आठ मात्रा की आदि ताल में, तीन मात्रा की रूपक, ध्यान रखना ये जो रूपक ताल है ये यहाँ अलग होती है हमारे यहाँ उत्तर भारत में, और दक्षिण भारत में अलग होती है, दोनों अलग अलग हैं। तीन मात्रा की रूपक ताल, सोलह मात्रा की जत ताल, छह मात्रा की दादरा ताल या एक से अधिक। बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। हाँ, जो बचा है बस, बिल्कुल ठीक। प्रश्न बनाए हैं ना बालक, इसलिए आप बता पा रहे हैं। प्रश्न क्रम से बनाए हुए हैं, इसलिए बहुत सारे प्रश्नों का उत्तर आप तुक्का से भी लगा पा रहे हैं। बताइए जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या होगा, जल्दी से उत्तर दीजिए क्या हो जाएगा। जावली को किस ताल में गाया जाता है? आठ मात्रा की आदि ताल, तीन मात्रा की रूपक ताल, सोलह मात्रा की जत ताल या छह मात्रा की दादरा ताल या एक से अधिक। मुझे पता था। नहीं मिथुन, हिंदी की क्लास नहीं होगी बालक, हिंदी की क्लास नहीं होगी। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। सही उत्तर होगा एक से अधिक। पूछो क्यों? ये आठ मात्रा की आदि ताल में और तीन मात्रा की रूपक ताल दोनों में गाया जाता है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा एक से अधिक। ठीक है, जावली जो है वो आठ मात्रा की आदि ताल और तीन मात्रा की रूपक ताल दोनों में गाया जाता है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा एक से अधिक। अगला प्रश्न, दक्षिण पद्धति में कितने गमकों का प्रयोग किया जाता है? दस गमक, पंद्रह गमक, बारह गमक, आठ गमक या इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो, जल्दी से बताइए। सिंटू सर कह रहे हैं क्या बात है ma'am, please guys share the session. होना तो चाहिए सर के मुताबिक, बात तो सही है, है ना। इतनी मेहनत हम आप लोगों के लिए करते हैं, थोड़ी मेहनत तो आप लोगों को भी करनी पड़ेगी ताकि बाकियों को भी इसका फायदा मिले। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। दक्षिण पद्धति में कितने गमकों का प्रयोग किया जाता है? दस, पंद्रह, बारह या आठ। देखिए पंद्रह गमक के बारे में मैंने आपको पहले भी जानकारी दी है कि उत्तर भारत में पंद्रह गमक जो हैं वो प्रसिद्ध हैं, है ना। और हमने सबके नाम भी पढ़े थे। संस्कृत भाषा में प्राचीन ग्रंथों में पंद्रह गमक दिए गए हैं, उसमें से स्फुरित है, पल्लवित है, जिसको आज के समय में जैसे अलग अलग नामों से गमकों को जाना जाता है, खटका, मुर्की, मींड, है ना। अभी के जो गमक है वो अलग नाम से जाने जाते हैं, पुराने जो गमक हैं। तो बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। दक्षिण पद्धति में कितने गमक, जल्दी से बताइए क्या होगा। दस गमक होंगे। कितने होंगे? दस गमक होंगे। पंद्रह होते हैं उत्तरी संगीत में, उत्तरी संगीत में दस नहीं पंद्रह होते हैं, दक्षिणी संगीत में पंद्रह नहीं दस होते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न देखिए, दक्षिण में प्रयोग किए जाने वाले दस गमक कौन कौन से हैं? थोड़ा सा मैं एक बार नजर मार दे रही हूं आप लोगों के लिए ताकि आप लोगों को पता चल जाए, ठीक है। चलिए, नहीं नहीं नहीं, पंद्रह उत्तर भारत में है, बारह नहीं है, दस है। नाम सुनो, दस कौन कौन से हैं? आरोहणम है, अवरोहणम है, डालू है, स्फुरित है, शिवपुच्छम है, आहतम है और प्रत्याहतम है। इसको प्रतिजमा आहतम कहेंगे, ठीक है, संस्कृत भाषा में, ठीक है। और कंपितम है, आंदोलितम है या मूर्छना है। ये दस आपके क्या हैं? ये दस आपके अलग अलग गमक हैं जो दक्षिण भारत में प्रयोग में आते हैं, ठीक है, गेय विद्या में। अगला प्रश्न, किस राग का नाम दोनों संगीत पद्धतियों में समान है? देखिए इस ये प्रश्न पूछा गया है, टीजीटी पीजीटी दोनों परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं, अब आगे जो देख रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो किस राग का नाम दोनों संगीत पद्धतियों में समान है? राग सिंधु भैरवी, राग बैरागी भैरवी, राग हनुमत तोड़ी, राग तोड़ी या इनमें से कोई नहीं? बताइए जल्दी से उत्तर क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? किस राग का नाम दोनों संगीत पद्धतियों में, यानी कि दक्षिणात्य संगीत पद्धति भी और उत्तर भारतीय संगीत पद्धति भी, दोनों में उस राग का नाम समान है। हाँ, राग के जो लक्षण हैं उनमें अंतर है, लेकिन राग का नाम एक बराबर है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो, क्या होगा? किस राग का नाम दोनों संगीत पद्धतियों में समान है? क्या हो जाएगा सही उत्तर? देखिए, राग का नाम तो समान है, लेकिन नाम के अलावा दोनों का, दोनों के लक्षण में अंतर है, लक्षण में अंतर है, ठीक है, दोनों के लक्षण अलग अलग हैं, ठीक। तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? बिल्कुल इसका सही उत्तर डी होगा। राग तोड़ी ये दक्षिण में भी पाया जाता है, उत्तर भारतीय में भी पाया जाता है, लेकिन दोनों के बीच में अंतर है, ठीक है ना। दोनों रागों के जो लक्षण हैं वो अलग अलग होंगे। अगला प्रश्न, राग हनुमत तोड़ी हिंदुस्तानी संगीत के किस राग के समान है? प्रश्न है, हनुमत तोड़ी जो राग आपका दक्षिण में पाया जाता है वो उत्तर भारत में किस नाम से जाना जाता है? तोड़ी, मारवा, भैरव, भैरवी अथवा इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से कोई जल्दी से बताइए उत्तर क्या होगा, जल्दी से उत्तर देंगे सभी लोग, क्या हो जाएगा? राग हनुमत तोड़ी हिंदुस्तानी संगीत पद्धति के किस राग के समान है? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। तोड़ी राग के बारे में तो अभी बता ही दिया कि तोड़ी राग दोनों में होता है, तो तोड़ी तो नाम नहीं हो सकता। मारवा, भैरव, भैरवी तीनों में से कोई ये होगा या तो कोई नहीं इनमें से। क्या हो जाएगा सही उत्तर? देखूं, बूझो तो जाने कौन देगा सही उत्तर। जल्दी से बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा।
इसका सही उत्तर होगा डी, भैरवी। मैंने आप लोगों को नाम लिखवाए भी थे, है ना? प्राचीन काल के नाम हम लोग पहले लिख भी चुके हैं, लिख चुके हैं ना? बिल्कुल बिल्कुल। तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? इसका सही उत्तर होगा डी, भैरवी को हनुमत तोड़ी के नाम से जाना जाता है। सॉरी, किस नाम से? हनुमत तोड़ी के नाम से, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा राग कर्नाटकी पद्धति से हिंदुस्तानी पद्धति में लिया गया है? हनुमत तोड़ी, झिंझोटी, तोड़ी, सिमहेंद्र या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या होगा उत्तर? जल्दी से सभी लोग उत्तर दीजिए फटाफट से, क्या हो जाएगा? जल्दी से बताइए सभी लोग,
बैग आपका है? ठीक है। कोई दिक्कत परेशानी पानी वानी? बता दो ना।
जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। D E D, very good. गर्म पानी मिल सकता है? थोड़ा सा मिल जाए तो दे दो भैया, इसमें ठंडा नॉर्मल पानी है। यहाँ कोई होगा ना? Thank God. चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। आप लोगों के लिए रात रात भर जाग रही हूँ, अकेले मैं यहाँ भूतों की तरह विचरण करूँगी। राग कर्नाटकी पद्धति से हिंदुस्तानी पद्धति में लिया गया है सिमहेंद्र, ठीक है। पहले ये कर्नाटकी पद्धति में था, इसे अपनाया गया है भारतीय पद्धति में, यानी कि उत्तर भारतीय पद्धति में, ठीक है। तो सही उत्तर इसका डी हो जाएगा। अगला प्रश्न, ये आपको मास्टर्स में पढ़ने को मिलेगा राग, ठीक है, मास्टर्स में पढ़ाया जाता है ये, और भी कई जगह पढ़ाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा राग हिंदुस्तानी पद्धति से कर्नाटकी पद्धति में लिया गया है? सिमहेंद्र, तोड़ी, हरि काम्बोजी, सिंधु भैरवी या इनमें से कोई नहीं? बताइए जल्दी से बोलिए सभी लोग, क्या होगा उत्तर? ओके ओके, जल्दी से बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। देखिए मैं पहले भी एक बार बता चुकी हूं और फिर कह रही हूं, कल यानी कि शनिवार को, कब? शनिवार को आप लोगों की फिर से 9 बजे से 11 बजे तक रात में रैपिड फायर कैसी? रैपिड फायर मैराथन होने वाली है, ठीक है। मतलब इसमें आप लोगों के लिए कम से कम सौ प्रश्न रखूंगी, और सौ प्रश्न मतलब ऐसे टिक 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 वाला, ठीक है। तो आप लोगों को बिल्कुल तैयार रहना है इसके लिए। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। किस राग को हिंदुस्तानी पद्धति से कर्नाटकी पद्धति में लिया गया है? अभी हमने क्या पढ़ा कि हमने कर्नाटकी संगीत से हिंदुस्तानी पद्धति में कौन सा राग लिया, अब हिंदुस्तानी से कर्नाटकी में कौन सा लिया ये बताना है। क्या हो जाएगा सही उत्तर? सिंधु भैरवी। क्या हो जाएगा सही उत्तर? सिंधु भैरवी, डी सही उत्तर होगा इसका, ठीक है। क्या हो जाएगा सही उत्तर? डी। चलिए अगले अगले प्रश्न पर आते हैं। सिंधु भैरवी भी आप लोगों को नेट जेआरएफ में पढ़ने को मिलता है, है ना। कर्नाटकी संगीत का राग हिंडोलम, कर्नाटकी संगीत में हिंडोलम नाम से एक राग जाना जाता है। उस राग को उत्तर भारतीय संगीत पद्धति के किस राग के समान माना गया है? कौन सा राग है जो दक्षिण भारतीय पद्धति में हिंडोलम नाम से जाना जाता है, उत्तर भारतीय पद्धति में किस नाम से जाना जाता है? भैरव, मालकौंस, झिंझोटी, मारवा, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से सभी लोग उत्तर दो। अविनाश, कल रात ग्यारह, नौ से ग्यारह, कल रात, कल रात मतलब कि शनिवार नौ से ग्यारह आपकी फिर से मैराथन रहेगी, ठीक है। और रविवार को तो एक बजे से पाँच बजे तक मैराथन रहने वाली है ही। तीन दिन लगातार आप लोगों की मैराथन है। रविवार एक से पाँच मैराथन रहेगी आप लोगों की, ध्यान रखना, ठीक है। ये तीनों दिन की मैराथन आप लोगों के लिए रामबाण सिद्ध होने वाली है। ये तीन दिन की मैराथन आप लोगों को याद रहेंगी पेपर तक। बताइए जल्दी से क्या होगा, जल्दी से उत्तर दीजिए क्या हो जाएगा। कर्नाटकी संगीत का राग हिंडोलम उत्तर भारतीय संगीत पद्धति के किस राग के समान है? भैरव, मालकौंस, झिंझोटी या मारवा? क्या हो जाएगा सही उत्तर? मालकौंस राग। राग मालकौंस, ध्यान है ना वो। मुघ मोर मोर मुस्कात जात, अति छबीली नार चली पति सगात, मुघ मोर मोर मुस्कात जात। चलिए इसी बात पर कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए कि मालकौंस का वादी स्वर क्या है। कौन बताएगा, देखूं भला, है ना। हाँ, कल नौ बजे से रात को ही है, कल रात को नौ बजे से, और सुबह सवा नौ बजे एक सेशन है, जुड़ना मत भूलना, ठीक है। कल सुबह, कल सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर सेशन है। कल दोपहर में दो बजकर चालीस मिनट पर सेशन है और फिर रात को मैराथन है नौ बजे से ग्यारह बजे। ये तीनों टाइम नोट कर लो, भूल मत जाना कोई भी, ठीक है। चलिए, राग पूरिया धनाश्री को दक्षिण पद्धति में किस नाम से जाना जाता है? तोड़ी, रविचंद्रिका, किरवानी, कामवर्धिनी, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर। कल ही आपको विकृत स्वर के प्रश्न भी करा दूंगी, उसी के माध्यम से करा दूंगी, ठीक है, बेफिक्र रहो। जल्दी से बताइए क्या होगा, उत्तर दीजिए सभी लोग। हाँ, मन तरसत हरि दर्शन को आज, बिल्कुल सही बात। एक वो है ना, इसका एक तराना भी है, आप लोगों को शायद याद होगा। क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से सभी लोग उत्तर दीजिए फटाफट से, क्या होगा? पूरिया धनाश्री को दक्षिण पद्धति में किस नाम से जानते हैं? दक्षिण पद्धति में पूरिया धनाश्री को कामवर्धिनी के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? कामवर्धिनी, है ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, कामवर्धिनी कहते हैं, बिल्कुल। अगला प्रश्न बताओ, दक्षिण का राग हमीर कल्याणी किन राग के मेल से बना है? दक्षिण में एक राग प्रचलन में है बहुत ज्यादा, हमीर कल्याणी राग। वो राग किन रागों के मेल से बना है? गौतम, पांच बजे वाली क्लास ना तीन बजे शिफ्ट हो गई है अब, ठीक है। चलिए, हमीर जमा कल्याण, हमीर जमा कल्याणी, हमीर जमा केदार, हमीर जमा यमन, या इनमें से कोई नहीं। मतलब किन दो रागों के मेल से बना है हमीर कल्याणी? हमीर और कल्याण के मेल से, हमीर और कल्याणी के मेल से, हमीर और केदार के मेल से, हमीर और यमन के मेल से, या इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा। हाँ बिल्कुल, मैंने कल के टाइमिंग्स आपको बता दिए हैं, मैं फिर बता रही हूँ। कल का पहला टाइमिंग है सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट, दूसरा टाइमिंग है दोपहर दो बजकर चालीस मिनट, तीसरा टाइम है रात्रि नौ बजकर नौ बजे से और ग्यारह बजे तक, ठीक है। ये तीन टाइमिंग है, भूल मत जाइएगा आप लोग। जैसे दवाई लेते हैं ना, ऐसी तीन समय की दवाई है आपकी। इस दवाई को हमें बीपीएससी होने तक पीना है रोज। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। बिल्कुल, किसके मेल से बना है? हमीर और कल्याणी के मेल से बना है। इसका सही उत्तर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, राग भूपाली को दक्षिणात्य संगीत में किस नाम से जाना जाता है? यानी कि कर्नाटकी संगीत में आप राग भूपाली को किस नाम से पहचानेंगे? रागेश्वरी, रविचंद्रिका, मोहनम, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। उत्तर दीजिए क्या होगा। माँ के नीचे हलंत लगा लीजिएगा। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। राग भूपाली को दक्षिणात्य संगीत में किस नाम से जाना जाता है? रागेश्वरी, रविचंद्रिका, मोहनम, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताइए जल्दी से क्या होगा। प्रश्न का उत्तर फटाफट से सभी लोग देंगे। क्या हो जाएगा प्रश्न का उत्तर?
मोहनम। और कोई? जल्दी से बताइए क्या होगा, जल्दी से बताइए फटाफट से क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही बात, मोहनम सही उत्तर होगा। राग भूपाली को मोहनम के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न, दक्षिण के राग शुद्ध सावेरी को उत्तर भारत में किस नाम से जानते हैं? दक्षिणात्य राग है एक, क्या नाम है? शुद्ध सावेरी। उसका दक्षिण का नाम है शुद्ध सावेरी। अब भारत, उत्तर भारत में किस नाम से जानते हैं? भीम पलासी, बागेश्वरी, दुर्गा, केदार या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा। हम्म, मावादी सा संवादी, वेरी गुड। मतलब आप लोग पढ़ रहे हैं धीरे धीरे, है ना सभी लोग। बताइए जल्दी से क्या होगा। यही स्पिरिट चाहिए मुझे आप लोगों से सभी से। दक्षिण के राग शुद्ध सावेरी को उत्तर भारत में किस नाम से जानते हैं? भीम पलासी, बागेश्वरी, दुर्गा, केदार या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर? C, B, very good. नहीं म्यूजिक क्लास जी, नेट की अभी कोई क्लास नहीं चल रही है, केवल टीजीटी पीजीटी के लिए क्लास है, लेकिन हाँ आपको मदद जरूर कर सकती है क्लास, ठीक है। चलिए फटाफट से बताइए क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, क्या होगा इसका सही उत्तर? राग दुर्गा। क्या हो जाएगा सही उत्तर? राग दुर्गा। पानी तो है, आप आपके यहाँ पर चाय मिलेगी इस समय? बहुत बहुत शुक्रिया, थोड़ी ज़्यादा अदरक वाली चाहिए, धन्यवाद। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। शुद्ध सावेरी को राग दुर्गा के नाम से जानते हैं, किसके नाम से? राग दुर्गा के नाम से, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? दक्षिण में किस राग से संगीत सभा का समापन होता है? देखिए समापन और स्टार्टिंग दोनों अलग-अलग रागों से की जाती है, है ना। तो बताइए क्या होगा, दक्षिण में किस राग से संगीत सभा का समापन होता है? मतलब कि अगर आप दक्षिण में जाएंगे तो शुरुआत के लिए अलग राग गाएंगे और अंत के लिए अलग। आज भी वहां पर पुरानी चीजें फॉलो होती हैं कर्नाटकी संगीत में, है ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। चलिए बताइए क्या होगा, मुखारी, सौराष्ट्रम, हिंडोलम, मोहनम या इनमें से कोई नहीं। कौन सा राग अंत में गाया जाता है? बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर, बूझो तो जाने। जल्दी से सभी लोग उत्तर दीजिए। नहीं, आप सभी लोग खा पी के बैठे हैं, मैं सिर्फ पी रही हूं, खा नहीं रही हूं। जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर। दक्षिण में किस राग से संगीत सभा का समापन होता है? क्या हो जाएगा सही उत्तर? देखिए किसी भी बालक को इस तरह का कोई भी प्रश्न पूछना है तो अंत तक इंतजार करिए, ठीक है, बेफिक्र रहिए। मैं, मैं सारी चीजों के बारे में कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है अंत में बताऊंगी। अभी प्रश्न पर ध्यान दो बालकों, वरना ये भी छूट जाएंगे, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या होगा।
क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर होगा आपका राग सौराष्ट्रम। क्या हो जाएगा उत्तर? राग सौराष्ट्रम। ठीक है, चलिए चलिए बहुत बढ़िया। अगले प्रश्न का उत्तर दीजिए सभी लोग। दक्षिण में संगीत की त्रिमूर्ति किन्हें कहते हैं? इन तीन लोगों ने संगीत में दक्षिण में बहुत योगदान दिया है अभी हाल फिलहाल में, मतलब कि बहुत प्राचीन चीजों की बात ना करें, अभी की बात करें, पिछले सौ डेढ़ सौ दो सौ सालों की, तो इन्होंने काफी ज्यादा योगदान दिया है दक्षिण के संगीत के लिए। कौन है वो? त्यागराज, श्यामा शास्त्री, मुत्तुस्वामी दीक्षितर, या फिर श्यामा शास्त्री, कमलनाथ, रन्ना स्वामी, या फिर मुत्तुस्वामी दीक्षितर, त्यागराज और रामनिधि गुप्त, या फिर इनमें से कोई नहीं, या फिर ये सभी। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, बूझो तो जाने, है ना। फटाफट से बताइए क्या होगा उत्तर, जल्दी से बताइए उत्तर क्या होगा। बहुत सारे बालक आज यहाँ व्रत में भी मेहनत कर रहे होंगे, बहुत सारे साथी ऐसे होंगे, मतलब साथी ऐसी होंगी जिन्होंने व्रत रखा होगा, लेकिन फिर भी आप लोग मेहनत कर रहे हो, मैं भी तो मेहनत कर रही हूँ बराबर। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। दक्षिण में संगीत की त्रिमूर्ति किसे कहा जाता है? बिल्कुल इसका सही उत्तर वो होगा जो ज्यादातर लोग नहीं बता रहे हैं, यानी कि ए, त्यागराज, श्यामा शास्त्री और मुत्तुस्वामी दीक्षितर। इन तीन लोगों को जाना जाता है दक्षिण की संगीत की त्रिमूर्ति के नाम से। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न संख्या अड़तीस, अड़तालीस। पद्म, पद्म जो है वो किस प्रकार की गायन विधा है? पदम विलंबित है, द्रुत है, अति द्रुत है, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। क्या होगा सही उत्तर? बताओ जल्दी से, सभी लोग उत्तर देंगे, क्या होगा? जल्दी से उत्तर दो सभी लोग, जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर, जल्दी से बताइए क्या होगा। उत्तर की स्पीड कम होते हुए, हाँ बिल्कुल राजचंद्र जी दे सकते हैं, आगे नोटिफिकेशन आने दीजिए, क्लियर हो जाएगा कि नृत्य का और गायन का अलग अलग क्या है। ठीक है, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। पद्म किस प्रकार की रचना है? इसका सही उत्तर होगा ए। अब पूछो क्यों? क्योंकि पदम को हम अपने यहाँ पर किस नाम से जानते हैं? ध्रुपद के नाम से। किसके नाम से जानते हैं? ध्रुपद के नाम से। और ये कैसी रचना है? गंभीर गेय रचना है। कैसी रचना? गंभीर गेय रचना, यानी कि ये गंभीर गायन है। इसी को हम मर्दाना राग भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? मर्दाना राग के नाम से जानते हैं हम इसे, मर्दाना गीत कहते हैं। सॉरी, राग तो मैंने फिर भी थोड़ा सा गलत इस्तेमाल कर दिया, इसको हम गीत कह सकते हैं, मर्दाना गीत। ठीक है, और विलंबित लय में गाया जाता है। किस में गाया जाता है ये?
विलंबित लय में। तो जब हम ध्रुपद को विलंबित लय में गा रहे हैं तो फिर ये कैसे आपका अतिद्रुत या द्रुत में हो सकता है? नहीं होगा। किस में होगा? विलंबित लय में होगा। ए सही उत्तर होगा। अगले प्रश्न पर आएंगे। नव आवरण के रचनाकार कौन थे? नव आवरण कर्नाटकी संगीत की एक बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है, इसके रचनाकार कौन है? स्वाति तिरुनल, मुत्तुस्वामी दीक्षितर, त्यागराज, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। क्या हो जाएगा? जल्दी से उत्तर दो सभी लोग, क्या होगा? जल्दी से बताइए सभी लोग, क्या हो जाएगा? हाँ निभा, बिल्कुल पीडीएफ मिलेगा। जितने भी बच्चे यहाँ वो कह रहे हैं ना कि केक कटेगा सब में बटेगा, पत्तल लेके बैठे रहो आराम से, इस पत्तल में पीडीएफ जरूर आएगी, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या होगा। गीता, उसके लिए आप नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए यूट्यूब पर, आपको बिल्कुल मिलेगी नोटिफिकेशन, ठीक है। चलिए, आप लोगों को कैसे नोटिफिकेशन नहीं मिलती मुझे समझ नहीं आता। मुझे तो रोज नोटिफिकेशन आता है क्लास का, मैंने ऑन किया हुआ नोटिफिकेशन मुझे मिल रहा है, आप लोगों को नहीं मिल रहा है। ऐसे कैसे नोटिफिकेशन ऑन किया है भैया? बताइए जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताइए। नव आवरण के रचनाकार कौन थे? जल्दी से बताइए क्या होगा, जल्दी से उत्तर देंगे सभी लोग। नहीं, बिल्कुल मिलता है सूर्यकांति जी, बस आपको देखना नहीं आता। जिन बच्चों को देखना नहीं आता वो सारे बच्चे Bihar Adda247 का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहां मिलेगा पीडीएफ, ठीक है। नव आवरण के रचनाकार, क्या हो जाएगा सही उत्तर? इसका सही उत्तर होगा मुत्तुस्वामी दीक्षितर, बी सही उत्तर होगा इसका, ठीक है। क्या होगा उत्तर? बी, मुत्तुस्वामी दीक्षितर ने लिखी है नव आवरण, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। चोलू केट्टू का संबंध किससे है? चोलू केट्टू का संबंध किससे है? तिल्लाना से, वर्णम से, पदम से, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से उत्तर दो सभी लोग, क्या होगा? जल्दी से बताइए क्या होगा। बेफिक्र रहिए, हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा, ऐसे बोलते हैं ना बहुत ज़्यादा, तो आप लोग हारे हुए नहीं हैं, आपके साथ आपकी क्षमता है, आप लोगों का विवेक है, आप लोगों की बुद्धि है, आप लोगों का साहस है, उस साहस को बनाए रखिए, निश्चित तौर पर काम आएगा, है ना। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, हम आपका ये एहसान कभी नहीं भूलेंगे।
बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। ए बी। चोलू केट्टू किसके, किससे संबंध रखता है? क्या हो जाएगा सही उत्तर? तिल्लाना से। किससे? तिल्लाना से। तिल्लाना जिसे हम लोग तराना कहते हैं। क्या कहते हैं? तराना। मतलब उत्तर भारत में इसको तरान, तराना कहा जाता है, दक्षिण भारत में इसे तिल्लाना कहते हैं। वर्णम आप लोगों को पता चल गया, पदम आप लोगों को पता चल गया, बाकी ऑप्शन आप है ही नहीं कुछ ऑप्शन। फिर दक्षिणात्य पद्धति का शुद्ध थाट किसको माना जाता है? हम बता रहे हैं कैसे आएगा, बेफिक्र रहो, क्लास के एंड में बता कर जाऊंगी, ठीक है। चलिए अब बता दीजिए दक्षिणात्य पद्धति का शुद्ध थाट किसे मानते हैं? शुद्ध शंकराभरण को, हरिकाम्भोजी को, कनकांगी को, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताओ जल्दी से क्या होगा। भैया काहे ऑप्शन पर ध्यान दे रहे हो, बस ये ध्यान दो उत्तर कितना सही है, इस पर काम करना है। ऑप्शन चार हो कि पांच हो में तो सही समझ, एक ही तो सही होगा, चार होगा तब भी एक सही होगा, पांच होगा तब भी एक सही होगा, है कि नहीं? हर तरह के प्रश्न इसलिए करा रही हूँ क्योंकि पिछली बार गुगली हो गई आप लोगों के साथ बीपीएससी में। मैं नहीं चाहती हूँ इस बार आप लोगों के साथ गुगली हो। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर। हाँ बिल्कुल, जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? दक्षिणात्य पद्धति का शुद्ध थाट किसको मानते हैं? कनकांगी को माना जाता है। किसको? कनकांगी को, ठीक है। शुद्ध शंकराभरण बिलावल को कहा जाता है, शुद्ध थाट नहीं माना जाता है, समझ रहे हो? अब बहुत सारे बालक यहीं कंफ्यूज हो जाएंगे, फिर से ध्यान से सुनो। शुद्ध शंकराभरण किसको कहा जाता है? बिलावल को। और बिलावल को उत्तर भारत में शुद्ध थाट माना गया है। उत्तर भारत में शुद्ध थाट मानते हैं किसको? बिलावल को। लेकिन ध्यान रखो, उत्तर भारत और दक्षिण भारत के जो स्वर हैं वो अलग अलग हैं, तो आपको दोनों को मिलाना नहीं है, ठीक है। दोनों मिल जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी। नहीं, बिल्कुल डीमोटिवेट नहीं होना है, नया सीखा है आप लोगों ने, इसीलिए तो ये प्रश्न लाई हूं ताकि आप लोगों को ये सारी की सारी चीजें मिले, ठीक है। चलिए, तो इसका सही उत्तर कनकांगी होगा, ठीक है, ना कि शुद्ध शंकराभरण। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। नौका चरित्रम के रचनाकार कौन थे? नौका चरित्रम के रचनाकार कौन थे? मुत्तु स्वामी दीक्षितर, स्वाति तिरुनल, त्यागराज, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। क्या हो जाएगा? हाँ वही तो, यही तो बात है, खेला हो जाएगा तुम लोगों के साथ फिर। अभी तो चार ऑप्शन वाले करा दूंगी, फिर पता चला पांच वाले आ गए तो हो गई समस्या। और वो लोग तो ऑप्शन भी ऐसे ऐसे डालेंगे कि तुम लोग वहां सर पकड़ के बैठ जाओगे, ठीक है। जल्दी से बताइए।
जल्दी से बताइए क्या होगा। नौका चरित्रम के रचनाकार कौन है? क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से उत्तर दो सभी लोग। बिल्कुल सही है उनका उत्तर जिन्होंने सी दिया है। त्यागराज ने लिखी है नौका चरित्रम। किन्होंने लिखी है? नौका चरित्रम लिखी है त्यागराज जी ने। ठीक है, चलिए तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? सी। अगले प्रश्न पर आते हैं, प्रश्न संख्या तिरपन। दक्षिणात्य विदुषी आंडाल, आंडाल बहुत प्रसिद्ध थी, उनकी रचनाएं किसको समर्पित थी? आंडाल बिल्कुल ऐसी ही थी जैसे कि हमारे उत्तर भारत में मीरा रही ना, उत्तर भारत में तो कौन प्रसिद्ध थी? मीरा, मीराबाई। वो जैसे भगवान को पूरी तरीके से अपने आप को समर्पित कर चुकी थी, बिल्कुल ऐसे ही क्या थी दक्षिणात्य में आंडाल थी, विदुषी आंडाल। किसको समर्पित करती थी अपनी रचनाएं? कृष्ण को, राम को, शिव को, विष्णु को। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। ऋषिकेश, चार हो या पांच हो, हमें सही एक चुनना है। अब मुझे एक बात बताओ, ऑप्शन पांच होंगे तब भी एक ही सही होगा, ऑप्शन चार होंगे तब भी एक ही सही होगा, तो हमें तो एक चाहिए ना। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए क्या होगा, जल्दी से उत्तर दीजिए क्या होगा, क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? जल्दी से बताइए। इसका सही उत्तर होगा ए। भैया मीरा के जैसी थी, तो मीरा जब किसको गाती थी? कृष्ण को गाती थी, कृष्ण के लिए गाती थी, तो ये भी उन्हीं के लिए गाती थी। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे शैव मत से होंगी या फिर वैष्णव मत से होंगी, तो इसलिए सी और डी पर आकर अटक गए, यही हो गई गड़बड़। किसके लिए गाती थी? कृष्ण के लिए। ठीक है, दक्षिणात्य रूपक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? दक्षिण में जो रूपक ताल है उसमें कितनी मात्राएं होती हैं? छह, आठ, दस, बारह। बताओ जल्दी से क्या होगा उत्तर, जल्दी से बताइए उत्तर क्या होगा, फटाफट से उत्तर दो सभी लोग। दक्षिणात्य में रूपक ताल में, दक्षिण में जो रूपक ताल होती है उसमें कितनी मात्रा होती है? सभी लोग उत्तर दो फटाफट से, जल्दी से बताइए क्या होगा, कितनी मात्राएं हो जाएंगी? दस, छह। <clears throat> क्या हो जाएगा सही उत्तर? छह मात्रा होती हैं। कितनी मात्रा होती हैं? छह मात्राएं होती हैं। ठीक है, चलिए चलिए अगला प्रश्न, खंड जाति झपताल में कितनी मात्राएं होती हैं? देखिए खंड जाति है और भी कई सारी, जैसे त्रिप, त्रिपुट जाति है, है ना, तो कई तरह की जातियां हैं दक्षिण में। अब पूछा है खंड जाति की एक ताल है झप ताल, उसमें कितनी मात्राएं होती है? ये भी दक्षिण की ही झप ताल है। आठ, दस, छह, बारह। बताओ जल्दी से क्या होगा उत्तर, जल्दी से उत्तर दो सभी लोग। खंड जाति की जो झप ताल है उसमें कितनी मात्राएं होती है? दक्षिणात्य झप ताल है ये, बताइए जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर। छह, दस, उत्तर थोड़े अटक रहे होंगे, गलत होगा लेकिन दो जरूर उत्तर। ठीक है, ये नई चीजें हैं, नई चीजें पता चलेंगी आप लोगों को, कॉपी में नोट करो इनको। क्या हो जाएगा सही उत्तर? खंड जाति की झप ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? आठ मात्राएं होती हैं। कितनी होती हैं? आठ मात्राएं होती हैं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। मठ ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? मठ ताल भी आपकी दक्षिणात्य ताल है। कौन सी ताल है? दक्षिणात्य ताल है। ठीक है, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, कितनी मात्राएं होती हैं इसमें? छह हैं, आठ हैं, दस हैं, बारह हैं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। हम्म, जल्दी से उत्तर दो सभी लोग। मठ ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? उत्तर दो सभी लोग जल्दी से। क्या हो जाएगा सही उत्तर? दस मात्राएं होती हैं। कितनी मात्राएं होती हैं? दस। मठ ताल में दस मात्राएं, और झप में, झप में कितनी हो जाएंगी? अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा है, झप ताल में आठ मात्राएं। ठीक है, चलिए, दक्षिणात्य का मतलब होता है दक्षिण संबंधी। ठीक है, दक्षिणात्य का मतलब होता है दक्षिण से संबंधी या कर्नाटकी। ठीक है, दक्षिणात्य कह लो, कर्नाटकी कह लो, एक ही बात है, अलग अलग नहीं है। दक्षिणात्य एक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? चार, पांच, छह, आठ या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर बताओ जल्दी से सभी लोग, जल्दी से उत्तर दो सभी लोग, क्या हो जाएगा? जल्दी से उत्तर देंगे सभी लोग। दक्षिणात्य एक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं?
जल्दी से बताओ सभी लोग। आंचल, धैर्य बनाए रखो। देखो दो ही चीजें होती हैं, उत्तर हमें, हम उत्तर उनका दे पाते हैं जो हमें पहले से आता हो। अगर उत्तर नहीं दे पा रहे उसका मतलब वो चीज़ आपने नहीं सीखी, तो इसको ऐसे लो, है ना। हालांकि मैं बताते हुए भी चल रही हूँ चीज़ें, जहाँ देखिए जहाँ पर चीज़ें सटीक हैं, एक शब्द का उत्तर है, वहाँ मैं व्याख्या नहीं कर सकती। किसी का नाम है, कोई ऐसी चीज़ है जिसकी व्याख्या नहीं हो सकती तो नहीं कर पा रही हूँ। किसी चीज़ के बारे में कोई विशिष्ट बात है, कोई व्याख्यात्मक चीज़ है, तो मैं व्याख्या करते हुए चल रही हूँ। ठीक है, क्या हो जाएगा सही उत्तर? चार। और कोई, और कोई साथी जो उत्तर देना चाहता हो? बिल्कुल सही बात, चार मात्रा होती हैं एक ताल में। दक्षिण की जो एक ताल है उसमें चार मात्राएं होती हैं। ठीक है संगीता, वो दस तारीख से होगी। ध्रुव ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? ध्रुव, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा? ध्रुव ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से बताइए सभी लोग। ऋषिकेश चिंता मत करो, वहां तो थ्योरी पढ़ाई जाएगी ना अच्छे से। कोई बात नहीं सनरोध, गलत ही होगा, इससे ज्यादा क्या ही होगा, है ना। जल्दी से बताओ ध्रुव ताल में कितनी मात्राएं। ध्यान रखना ये सारे प्रश्न हम दक्षिण भारत के ही कर रहे हैं। कितनी मात्राएं? बारह, चौदह, सोलह, अठारह। अंजलि एंड में बताऊंगी क्लास के, निश्चिंत रहो, है ना। क्या हो जाएगा सही उत्तर? चौदह मात्राएं होती हैं। कितनी मात्राएं होती हैं? चौदह। ये दक्षिण की ताल की बात ही हो रही है। दक्षिणात्य मतलब कि दक्षिण से संबंधी। ठीक है, चलो अगला प्रश्न, त्रिपुट ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? जल्दी से बताओ क्या होगा। त्रिपुट ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? ठीक है, सात, आठ, तेरह, बारह, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर? हाँ बिल्कुल मिलेगी आकांक्षा, पीडीएफ मिलेगी, निश्चिंत रहो, पीडीएफ सबको मिलेगी। ठीक है, हाँ प्रिया पोल लाएंगे, कल वाला जो रैपिड फायर होगा उसमें पोल लाऊंगी। ठीक है, चलो बताओ जल्दी से क्या होगा। सिक्स टू एट बीपीएससी में रूही, ये सिक्स टू एट के लिए नहीं है, ये नाइन टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ, वो भी सिर्फ और सिर्फ म्यूजिक के लिए है, है ना। चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा सही उत्तर, बताइए क्या हो जाएगा।
फटाफट से बताइए, त्रिपुट ताल में कितनी मात्राएं? नहीं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ म्यूजिक आएगा, सारे सब्जेक्ट्स आएंगे, जनरल सब्जेक्ट होंगे, मैथ होगा, रीजनिंग होगा, जीके जीएस होगा, करंट अफेयर्स होगा और आपका लैंग्वेज पेपर होगा जिसमें हिंदी और इंग्लिश भी होंगे, ठीक है, सारी चीज़ें होंगी, लेकिन सबसे ज़्यादा मार्क्स का तो यही होगा। बताइए जल्दी से क्या होगा फटाफट से। त्रिपुट ताल में कितनी मात्राएं? कितनी मात्राएं? सात मात्राएं। कितनी मात्राएं? सात मात्राएं होती हैं त्रिपुट ताल में। क्या हो जाएगा? सात मात्राएं, ठीक है। अगला प्रश्न, दक्षिणात्य गायन विधा पदम में कितने भाग अथवा पंक्तियां होती हैं? दक्षिण में जो पद्म गाया जाता है, पदम, उसमें कितनी पंक्तियां या कह लीजिए कितने भाग होते हैं, दोनों एक ही बात है, ठीक है। दो, तीन, चार, छह, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। म्यूजिक अस्सी अंक का होगा गणेश, है ना, अस्सी अंक का म्यूजिक होगा। जल्दी से बताइए क्या होगा। बेफिक्र रहो सरगम जी, वो प्रश्न ऐसे होंगे कि आपको नोट करने की आवश्यकता नहीं होगी, उसका मैं आपको पीडीएफ उपलब्ध करा दूंगी, ठीक है। बस समझिए, सुनिए और फिर पीडीएफ से एक बार कर लीजिए। जल्दी से बताइए क्या होगा। दक्षिणात्य गायन विधा में जो पद्म गाया जाता है उसमें कितने भाग कह लीजिए, कितनी पंक्तियां कह लीजिए, क्या हो जाएगा? दो, तीन, चार, छह, बताइए जल्दी से क्या होगा। जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से बताइए क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। ये आज का आखिरी प्रश्न, फटाफट से सभी लोग उत्तर दीजिए। उसके बाद मैं आप लोगों को कुछ ज़रूरी चीज़ें बताऊंगी, कैसे आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करेंगे, कैसे आप लोग क्लासेस देखेंगे रोज़। बहुत सारे बच्चों को दिक्कत हो रही है क्लासेस ढूंढने में। क्या हो जाएगा सही उत्तर? तीन पंक्तियां होती हैं। कितनी होती हैं? तीन। कौन कौन सी? पल्लवी, अनुपल्लवी और इसके बाद तीसरी क्या हो जाएगी आपकी? चरणम। क्या हो जाएगी? चरणम। पल्लवी, अनुपल्लवी और चरणम, ठीक है। चलिए, तो ये हो गए आपके आज के साठ प्रश्न। मजा आया, आनंद आया साठ प्रश्न करने में? लगा कि कुछ किया है? आज महसूस हुआ कि आपने कुछ किया? आज साठ किए हैं, कल हम लोग सौ प्रश्न करने वाले हैं, ठीक है। अब जानिए कि कैसे आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करेंगे, ठीक है। मैं फोन से बता रही हूं, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना सभी लोग, कैसे आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करेंगे, ठीक है। चलिए, मैं थोड़ा सा बता देती हूँ। देखो, एक तो सभी लोग क्या करना, टेलीग्राम पर सर्च करोगे आप सभी लोग Bihar Adda247। जैसे ही आप Bihar Adda247 सर्च करोगे, सर्च करने के बाद आपके सामने ऐसा ऑप्शन खुल के आएगा, ठीक है। इस चैनल को कर लेना सभी लोग सब्सक्राइब, ठीक। ये तो हो गया आपका यूट्यूब वाला। ऐसा ही चैनल टेलीग्राम चैनल भी है, टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करोगे तो देखो यहाँ मेंबर्स, फिर मीडिया, फिर फाइल्स। फाइल्स में जब आप जाओगे तो आपको देखो ये बीपीएससी दिख रहा है, गज्जम्पा ताल वाला दिख रहा है, ऐसे करके आपको सारी पीडीएफ्स यहाँ पर म्यूजिक वाली भी दिख जाएंगी। सारी पीडीएफ होंगी, उसमें म्यूजिक की भी पीडीएफ होगी, ठीक है। तो इस पीडीएफ में आपको ये सारे क्वेश्चंस और इनके आंसर्स दोनों चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। अब बहुत सारे लोग कह रहे थे कि कैसे बैच ज्वाइन करें, मैं बैच के बारे में थोड़ा सा बता देती हूँ क्या है और कैसे आप लोगों को बैच ज्वाइन करना है। देखिए, आप लोग तैयारी कर रहे हैं बीपीएससी के लिए, bpsc music के लिए, ठीक है। तो आपके सामने दो चीज़ें हैं, कुछ बच्चे टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, कुछ बच्चे पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, कुछ बच्चे दोनों की तैयारी कर रहे हैं। तो जो केवल टीजीटी की तैयारी कर रहा है वो अयाची बैच ज्वाइन कर सकता है, ठीक है। जो केवल पीजीटी की तैयारी कर रहा है, ये नाइन टेंथ वाला बैच ज्वाइन करिएगा जो टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। जो पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं वो लोग क्या करेंगे, वो भी अयाची बैच ज्वाइन करेंगे, लेकिन कौन सा, वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाला बैच ज्वाइन करेंगे। जो दोनों की तैयारी कर रहे हैं वो लोग महापैक ज्वाइन करिएगा। क्या ज्वाइन करिएगा? महापैक। या आप लोग एट्थ, सिक्स टू एट्थ की भी तैयारी कर रहे हैं तो वो भी आपके टीचिंग के महापैक के अंदर ही इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। अब मैं बता देती हूँ कैसे आप लोग ज्वाइन करेंगे बैच को, ध्यान से सुनिएगा। हम लोग पहले बात कर लेते हैं सबसे पहले नाइन्थ और टेंथ वाले बैच के बारे में। तो आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले गूगल पर सर्च करना है। क्या, मैं थोड़ा सा बता दे रही हूँ कैसे सर्च करेंगे। गूगल पर सर्च करिएगा अड्डा 247। जैसे ही आप गूगल पर अड्डा 247 सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद पहला ही ऑप्शन खुल के आएगा, इस पर क्लिक करिएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद में ऐसा ऑप्शन खुल के आएगा, ठीक है। यहाँ देखिए इसके बराबर में लिखा होगा ऑल कोर्सेज, इस पर क्लिक करिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये ऑप्शन खुल के आएगा। यहाँ स्टेट एग्जाम लिखा है, इस पर क्लिक करिएगा। स्टेट एग्जाम में पहला ही स्टेट Bihar है। जब आप Bihar को देखेंगे तो लिखा है Bihar महापैक शिक्षक भर्ती नाइन टू टेंथ। टीजीटी की तैयारी कर रहे हो तो इस पर क्लिक करना, पीजीटी की तैयारी कर रहे हो तो शिक्षक भर्ती इलेवन ट्वेल्थ पर, और अगर दोनों की तैयारी कर रहे हो तो भी बता रही हूँ। तो पहले टीजीटी देख लेते हैं, इस पर क्लिक करिएगा। जैसे ही आप टीजीटी वाले बैच पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन खुल के आएगा, ठीक है। ये लिखा है महापैक, शिक्षक भर्ती का महापैक। इसके बराबर में लिखा है अयाची बैच। ये कौन सा है? म्यूजिक का नाइन टेंथ वाला। मैं इसको बता रही हूँ कैसे ज्वाइन करना है, इस पर क्लिक करिएगा।
जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो बैच का डिस्क्रिप्शन आपके सामने आ जाएगा। इसमें आप लोगों का स्टडी प्लान भी है, आप देख सकते हैं कितनी कितनी चीज़ें कैसे कैसे आप लोगों को पढ़ाई जाएंगी। ये बैच शुरू हो रहा है आपका 10 अक्टूबर से। कब से शुरू हो रहा है? 10 अक्टूबर से ये बैच शुरू हो रहा है और इसकी टाइमिंग मेरी क्लास की 6 बजे से 8 बजे, रोज़ 2 घंटे की क्लासेस होंगी आपकी, केवल म्यूज़िक की। बाकी सारे सब्जेक्ट्स भी आपको इसमें मिलेंगे, ठीक है। आपको अलग से कोई भी सब्जेक्ट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। चाहे तो आप maths, reasoning, GK, GS, current affairs की, मतलब कॉमन पेपर की बात कर रहे हो, आप सभी को मैंने पहले भी कई बार बताया है कि आपका जो पेपर रहने वाला है वो 40 नंबर का कॉमन पेपर रहेगा और 80 नंबर का आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक यानी कि म्यूजिक रहेगा, ठीक है। तो ये 40 नंबर की तैयारी भी होगी, 80 नंबर की तैयारी भी होगी और एक होगा आपका लैंग्वेज पेपर, तो उस लैंग्वेज पेपर की भी तैयारी होगी, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों की। इसी बैच में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब इस बैच में और क्या-क्या मिलेगा, देखो रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिलेंगी, लाइव सेशन तो आप देख ही सकते हो, रिकॉर्डेड बैच भी देख सकते हो बाद में, अगर मान लो नहीं देख पा रहे हो लाइव तब। इसमें आपको सारी पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगी मैं म्यूजिक की, आपको कुछ भी एक सिंगल किताब खरीदने की जरूरत नहीं है, सारी चीज़ें मैं खुद प्रोवाइड कराऊंगी। आपको केवल बैठकर अच्छे से सुनना है और उसके बाद जितना काम मैं दूं उतना करना है, उसके अलावा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अब मैं बता दूं कि आप इसको, इसमें सारी चीज़ें आपको इंक्लूड मिलेंगी ही, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बैच ज्वाइन करिए और निश्चिंत रहिए। 10 अक्टूबर से बैच शुरू हो रहा है, 10 के बाद 11 होगी, तो मैं बिल्कुल आपको इसकी गारंटी नहीं दे सकती हूँ कि ये बैच आपको दिखाई देगा, ठीक है, क्योंकि बैच में भीड़ जो है वो भरती जा रही है, आप लोगों के लिए मौका मिलेगा या नहीं मुझे नहीं मालूम। आप देखिए कैसे ज्वाइन करेंगे। यहाँ लिखा है बाय नाउ का ऑप्शन, उस पर क्लिक करिएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखाई देगा एंटर कूपन कोड। कोई भी बालक इसे 1999 में ना तुरंत ज्वाइन कर लीजिएगा, गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। क्या करना है, यहाँ जो एंटर कूपन कोड लिखा है यहाँ आप मेरा टीचिंग कोड लगा सकते हैं। अगर आप मेरी आ, मेरा सानिध्य चाहते हैं तैयारी में, अगर आप चाहते हैं कि मेरी guidance मिले तो आप मेरा टीचिंग कोड इस्तेमाल कर सकते हैं, वो है वाई सात सौ चालीस। जैसे ही आप इसको अप्लाई करेंगे ये आपको कितने में दिख जाएगा, अठारह सौ उनतालीस में। मतलब आपके दो फायदे, पहला आपको मेरी guidance मिल गई, दूसरा आप लोगों को डिस्काउंट भी मिल गया। अठारह सौ उनतालीस में आपको ये बैच पड़ जाएगा। उसके लिए आपको टीचिंग कोड ध्यान रखना है मुझसे जुड़ने के लिए वाई सात सौ चालीस, और साथ ही ध्यान रखना है कि इसमें आपको डिस्काउंट भी मिल रहा है। अगर आपको और डिस्काउंट चाहिए, मतलब यही बैच लगभग आपको 1750 प्लस में, कुछ लगभग 1770 के आसपास में बैच पड़ जाएगा। लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, ऐप डाउनलोड करिएगा अड्डा 247 का। जैसे ही आप ऐप डाउनलोड करेंगे उसमें नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दिया होगा स्टोर, वहां से अगर आप Bihar सेलेक्ट करने के बाद में इस ऐप को ज्वाइन करते हैं तो आपको लगभग 100 रुपये का फ़ायदा और हो जाएगा कॉइन लगाने पर, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, आप लोगों को ये पीडीएफ दे दी जाएगी। अब थोड़ा सा एक बात और बता देती हूँ, बहुत सारे बच्चे परेशान रहते हैं कि हमें क्लासेस नहीं मिलती, तो मैं यूट्यूब के माध्यम से आपको क्लास बता देती हूँ कैसे ढूंढनी है। यूट्यूब पर आप सर्च करेंगे Bihar Adda247। क्या सर्च करेंगे आप? Bihar Adda247।
Bihar Adda247। जब आप इसको सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद में चैनल आएगा, उस पर क्लिक करिएगा। जैसे ही आप चैनल पर क्लिक करेंगे, होम पर ही जाइएगा और होम पर जाने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो आपको शिक्षक भर्ती की सारी क्लासेस दिख जाएंगी। देखिए व्यू प्लेलिस्ट पे जाएंगे, आपको दूसरे नंबर पर ही ये क्लासेस दिख जाएंगी म्यूजिक की। आप देख रहे हैं सारी क्लासेस इसमें इंक्लूड हैं। अब कुछ सेशन ऐसे होते हैं जिन सेशंस को मैं बिना नोटिफिकेशन के लेती हूँ या फिर आपको पहले जानकारी नहीं मिल पाती, तो उन्हें कैसे ढूंढेंगे आप? नोटिफिकेशन वाली जो चीज़ें हैं, क्या करना है, यहाँ लिखा है होम, यहाँ वीडियोस, यहाँ शॉर्ट्स, यहाँ लिखा है लाइव, इस पर क्लिक करिएगा। जब लाइव पर क्लिक करेंगे तो जितने भी लाइव सेशन आज आने हैं, मतलब मान लीजिए कि आज सुबह का दिन हो, सुबह सुबह हो, तो सारे सेशंस यहाँ पर आपको दिख जाते हैं जो पूरे दिन में होने हैं। यहाँ पर आपको मेरे वो सेशन भी दिख जाएंगे जो आपको प्लेलिस्ट में नहीं दिखाई देंगे, ठीक है। तो जो प्लेलिस्ट में ना मिले आप लाइव सेशन से देख सकते हैं, आपको सारे सेशंस यहीं पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए, और एक बात ध्यान रखिए कि हम लोगों को बहुत मेहनत से तैयारी करनी है, बहुत मन लगाकर तैयारी करनी है। कल 9 से 11 रात को जुड़ना मत भूलिएगा। कल रैपिड फायर होने वाला है, 100 क्वेश्चंस कराऊंगी और ये सारे क्वेश्चंस आपको बीपीएससी में टकराएंगे, ध्यान रखना। एक एक प्रश्न आपको टकराता हुआ दिखाई देगा। जैसे हमने एस्टेट में धावा बोला, बिल्कुल वैसे ही बीपीएससी में भी बोलना है, तो बिल्कुल तैयार रहिएगा इसके लिए, ठीक है। तो चलिए अभी के लिए गुड नाइट, फिर मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे, कल मिलेंगे। कल सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर मिलेंगे, उसके बाद दो बजकर चालीस मिनट पर मिलेंगे, उसके बाद रात को नौ बज, नौ बजे मिलेंगे, ग्यारह बजे तक मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए अब कल मिलेंगे और कल की बात करेंगे हम कल। आप सभी लोगों को शुभ रात्रि।